Art of selling में मास्टर बने। नेपोलियन हिल कहते हैं कि ह्यूमन माइंड जो कुछ भी सोच सकता है, बिलीव कर सकता है, उसे अचीव भी कर सकता है। तो क्या आप एक अच्छे सेल्स पर्सन बनना चाहते हैं? क्या आप अपने कॉम्पिटिटर्स से आगे निकलना चाहते हैं? और अगर आप अपनी पूरी कैपेसिटी का यूज करना चाहते हैं तो आज की बुक समरी आपके लिए है। तो नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त चेतन, लेकर आया हूं the psychology of selling की ऑडियो बुक समरी, जिसके राइटर हैं legendary sales professional Brian Tracy. अगर आप वही काम बार बार करते हैं जो दुनिया के सक्सेसफुल लोग करते हैं, तो फाइनली दुनिया की कोई भी ताकत आपको वो रिजल्ट हासिल करने से नहीं रोक सकती जो उन सक्सेसफुल लोगों को मिले हैं। बट अगर आप ऐसा नहीं करते तो कोई भी चीज आपकी हेल्प नहीं कर सकती। यानी आप में करने और सीखने की डिजायर नहीं है तो आप कुछ भी नहीं कर सकते, और कुछ भी करने के लिए दुनिया की कोई भी चीज आपकी हेल्प नहीं कर सकती। इस बुक में राइटर ट्रेसी आपको जो स्ट्रेटेजीज और टेक्निक्स बताते हैं, उनका यूज करके आप पहले से ज्यादा सेल्स एक सिंपल वे में कर सकते हैं। एक्चुअली ये बुक brian tracy की एक international successful audio program psychology of selling का रिटन वर्जन है। इस ऑडियो प्रोग्राम का ट्रांसलेशन सोलह लैंग्वेजेस में हो चुका है और चौबीस कंट्रीज में इसकी टेक्निक का यूज किया जाता है। जब ऑडियो प्रोग्राम सुनने वालों पर एक रिसर्च किया गया तो ये पता चला कि जितने sales people in ideas को सुनकर और इनको इंप्लीमेंट करके मिलेनियर बने थे, इतने आज तक किसी दूसरे सेल्स ट्रेनिंग प्रोग्राम से नहीं बने। अब आइए थोड़ा राइटर ट्रेसी के बारे में भी जान लेते हैं। ट्रेसी किसी कारणवश अपनी हाई स्कूल कंप्लीट नहीं कर सके थे। अचानक उनके दिमाग में वर्ल्ड टूर का आइडिया आया। पैसों के लिए उन्हें लेबर का काम भी करना पड़ा। फिर वो नॉर्वे के एक कार्गो शिप पर काम करते हुए नॉर्थ अटलांटिक के पार चले गए। इसके बाद वो साइकिल, बस, ट्रेन से यूरोप, अफ्रीका की कई कंट्रीज में गए। बीच बीच में लिविंग के लिए लेबर का काम करते रहे। एक टाइम ऐसा आया कि जब उनके पास लेबर का भी काम नहीं बचा तो उन्होंने सेल्समैन बनने का फैसला लिया। उन्होंने कमीशन पर सेल्स करना स्टार्ट कर दिया। जिसने उन्हें हायर किया था उसने उन्हें तीन पार्ट में सेल्स की ट्रेनिंग दी। ये बहुत शॉर्ट ट्रेनिंग थी जिसमें उसने उन्हें सिर्फ ये कहा कि ये तुम्हारा कार्ड है, ये तुम्हारे ब्रोशर्स हैं और ये तुम्हारी सेल्स की दुनिया में एंटर करने का डोर है। जाओ, बाहर निकलो और सेलिंग स्टार्ट कर दो। वो आगे बताते हैं कि उन्होंने सबसे पहले कोल्ड कॉलिंग शुरू की। इसका मतलब था कि अजनबियों को अपने प्रोडक्ट या सर्विस को सेल करने की कोशिश करना। यानी दिन में वो ऑफिस टू ऑफिस जाते थे, फिर इवनिंग में अननोन लोगों के घरों का दरवाजा नॉक करते थे।
और उनके पहले एम्प्लॉयर ने ही उन्हें बताया था कि सेल्स गेम ऑफ नंबर्स है। उसने बताया कि बस ज्यादा से ज्यादा लोगों से बात करनी है और फाइनली उसमें से कोई ना कोई मिल जाएगा जो तुम्हारा प्रोडक्ट खरीद लेगा। वो आगे बताते हैं कि आर्ट ऑफ सेलिंग को दीवार पर कीचड़ उछालना मेथड कहते हैं। यानी जब आप दीवार पर ज्यादा कीचड़ उछालते हैं तो कहीं ना कहीं इसमें से कुछ कीचड़ दीवार पर चिपक ही जाएगा। उनके लिए ये ज्यादा बड़ा नॉलेज नहीं था, बट उनके पास जो भी नॉलेज था वो यही था। फिर उन्हें बाद में समझ में आया कि सेल्स असल में गेम ऑफ नंबर्स नहीं बल्कि गेम ऑफ रिजेक्शन है। आप जितनी ज्यादा रिजेक्शन बटोरते हैं, आप में उतनी ही ज्यादा सेल्स करने की पॉसिबिलिटी बढ़ती चली जाती है। राइटर बताते हैं कि इस नॉलेज ने उन्हें मोटिवेट किया, जिसकी वजह से वो रिजेक्शन को भी अच्छे से एक्सेप्ट करने लगे और ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिलने लगे। ट्रेसी आगे लिखते हैं कि धीरे धीरे वो सेल्स करने लगे। उससे उन्हें बस इतना ही मिल पाता था कि वो एक छोटे से गेस्ट हाउस के एक छोटे से रूम का रेंट निकाल पाते थे। करीब छह महीने के अंदर उनकी लाइफ में चेंजेस आने शुरू हो गए। जब उन्होंने अपनी कंपनी के सबसे सक्सेसफुल सेल्समैन से पूछा कि वो उनसे क्या डिफरेंट करता है, तब वो बताता है कि वो हार्ड वर्क से बिल्कुल भी नहीं घबराता। वो पांच बजे मॉर्निंग में उठ जाता है, अपने पूरे दिन की प्लानिंग करता है और वो पूरे दिन इस ऑफिस से उस ऑफिस का चक्कर लगाता है। जो अपॉइंटमेंट देता है उससे मिलता है और वो जब भी किसी के घर की जलती लाइट देखता है तो उसके घर का डोर नॉक कर देता है। उसकी इस बात ने उन्हें और मोटिवेट कर दिया। राइटर ट्रेसी कहते हैं कि अगर आप हार्ड वर्क से घबराते नहीं हैं और सीखने के लिए हमेशा रेडी रहते हैं तो आप कुछ भी हासिल कर सकते हैं। तो आइए इस किताब से और बहुत सी चीजों को जानने के लिए अपने आगे के चैप्टर्स की ओर बढ़ते हैं। मेरे साथ यूं ही बने रहें और सुनते रहें the psychology of selling की ऑडियो बुक समरी। सेल्स का इनर गेम। नेपोलियन हिल कहते हैं कि इमेजिनेशन वो वर्कशॉप है जिसमें इंसान के सभी प्लान्स मोल्ड यानी ढाले जाते हैं। जी हां, अगर आपको कोई चीज हासिल करनी है तो आपको उसके बारे में इमेजिन करना होगा, अपने दिमाग में उसकी एक प्लानिंग करनी होगी। राइटर ट्रेसी कहते हैं कि एक दिन उन्होंने एक ऐसे आइडिया के बारे में सुना जिसने उनकी लाइफ को पूरी तरह से चेंज कर दिया। वो आइडिया था law of cause and effect की खोज करना। इस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग हर इफेक्ट के पीछे एक कॉज होता है। आपकी लाइफ में कोई भी चीज बिना किसी रीजन के नहीं होती। सक्सेस कोई कोइंसिडेंस नहीं है, फेलियर भी कोई कोइंसिडेंस नहीं है। एक्चुअली सक्सेस को प्रिडिक्ट किया जा सकता है क्योंकि ये क्लूज यानी सुराग छोड़ती है। अगर आप इस प्रिंसिपल पर और अच्छे से ध्यान देंगे तो आप पाएंगे कि अगर आप रिपीटेडली वो करते हैं जो सक्सेसफुल पीपल करते हैं तो आपको भी वही रिजल्ट मिलेगा जो उन्हें मिल चुका है। इससे आप सक्सेस को अपनी ओर अट्रैक्ट करते हैं। वो आगे लिखते हैं कि आप अपनी लाइफ में जो कुछ सीखते हैं उसका यूज करना भी आपको आना चाहिए। राइटर का कहना है कि वो अपनी सेल्स ट्रेनिंग के दौरान अपनी ऑडियंस से पूछते हैं कि अमेरिका में घरों में एक्सरसाइज करने की सबसे पॉपुलर मशीन कौन सी है, तो उन्हें इसका जवाब मिलता है कि ट्रेडमिल। अमेरिकन हर साल ट्रेडमिल्स पर एक अरब डॉलर से भी ज्यादा स्पेंड करते हैं। फिर वो उनसे दूसरा सवाल करते हैं कि अगर आप ट्रेडमिल खरीद लें और उसे घर ले जाएं तो कौन सी चीज तय करेगी कि आपको इस ट्रेडमिल से कितना ज्यादा बेनिफिट मिलता है। तो उन्हें अक्सर उनकी ऑडियंस से जवाब मिलता है कि आपको कितना बेनिफिट मिलता है ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि आप उसको कितनी बार यूज करते हैं और हर बार कितने टाइम तक यूज करते हैं। जो जवाब उनकी ऑडियंस का है वो आपके लिए बिगेस्ट लेसन है। ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट बात है। इसमें कोई डाउट नहीं कि ट्रेडमिल आपको मनचाहे रिजल्ट्स देगी या नहीं देगी। ये तो ऑलरेडी प्रूवन है कि हर इंसान जानता है कि अगर वो रेगुलरली और लॉन्ग टाइम तक ट्रेडमिल का यूज करेगा तो डेफिनेटली उसको हेल्थ बेनिफिट्स मिलेंगे। इस बुक में जो आप स्ट्रेटजीज और टेक्निक्स सीखेंगे वे काफी कुछ ट्रेडमिल से मिलती जुलती हैं। पूरी दुनिया में हर इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा पेमेंट लेने वाले सभी सेल्समैन उसका यूज कर रहे हैं। वो ट्राइड एंड टेस्टेड है। आप इन मेथड्स का जितना ज्यादा यूज करेंगे आप इनसे उतना ही ज्यादा बेटर बनेंगे और आप उतने ही बेटर एंड फास्टर रिजल्ट हासिल करेंगे। अगर आप इस बुक में बताई गई बातों को अपनी लाइफ में अप्लाई करते हैं और उनकी प्रैक्टिस करते हैं तो आप अपनी फील्ड के टॉप टेन परसेंट सेल्स प्रोफेशनल्स के ग्रुप में शामिल हो जाएंगे और दुनिया के सबसे हाईएस्ट पेड लोगों में से एक बन जाएंगे। रॉबर्ट कॉलियर कहते हैं कि आप जो चीज हासिल करना चाहते हैं उसको विजुअलाइज करें, उसे देखें, उसे फील करें, उसमें बिलीव करें, अपना मेंटल ब्लूप्रिंट बनाएं और उसे हासिल करना शुरू कर दें। बस आपको इस बात को समझ लेना है कि जब तक सेल्स नहीं होती तब तक कोई चीज नहीं होती। सेल्स पीपल हमारी सोसाइटी के सबसे इंपॉर्टेंट लोग होते हैं। सेल्स के बिना हमारी पूरी सोसाइटी स्टॉप हो जाती है। बिजनेसेस हमारी सोसाइटी में दौलत के अकेले ट्रू क्रिएटर हैं। बिजनेस ही सारे प्रोडक्ट और सर्विसेज पैदा करते हैं। बिजनेसेस ही सैलरीज और लाखों का पेमेंट करते हैं। किसी भी सिटी, स्टेट और कंट्री में बिजनेस कम्युनिटी ही वहां के हेल्थ, जियोग्राफिकल एरिया में क्वालिटी ऑफ लाइफ और लोगों के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का मुख्य डिटरमाइनर होता है। सेल्स पीपल किसी भी बिजनेस के सबसे इंपॉर्टेंट लोग होते हैं। सेल्स ना हो तो सबसे बड़ी और सबसे प्रोग्रेसिव कंपनीज भी बंद हो जाएंगी। सेल्स कैपिटलिज्म के इंजन के स्पार्क प्लग की तरह होती है। सेल्स कम्युनिटी की सक्सेस और पूरे देश की सक्सेस के बीच एक डायरेक्ट लिंक होती है।
सेल्स का लेवल जितना ऊंचा होता है, वो इंडस्ट्री या सेक्टर उतना ही ज्यादा सक्सेसफुल और प्रॉफिटेबल होता है। सेल्स पीपल की वजह से ही सभी schools, hospitals, private and public charitable organisations, libraries, parks और सभी अच्छी चीजों के लिए पैसा मिलता है, जो हमारे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रेसिडेंट कैल्विन कूलिज ने एक बार कहा था कि अमेरिका का बिजनेस ही बिजनेस है। पहले जमाने में बिक्री को घटिया प्रोफेशन माना जाता था। कई लोग ये बताने में अशेम्ड फील करते थे कि वो एक सेल्स पर्सन है। सेल्स पीपल के खिलाफ सोसाइटी में एक कॉमन बिलीफ था, बट आज लोगों का नजरिया तेजी से बदल रहा है। आज सबसे अच्छी कंपनीज के पास सबसे अच्छे सेल्स पीपल हैं, दूसरी सबसे अच्छी कंपनीज के पास दूसरे सबसे अच्छे सेल्स पीपल हैं। दुनिया के सभी successful organisations best sales organisations हैं। आज hundreds of universities professionals sales course कराती हैं, जो पहले की तुलना में बहुत बड़ा बदलाव है। बहुत सारे यंग लोग कॉलेज से निकलते ही तुरंत मेजर कंपनीज में सेल्स पोजीशंस पर जाना चाहते हैं। इसलिए अगर आप एक सेल्स पर्सन हैं तो आप खुद पर प्राउड फील करें। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर। सेल्स में अस्सी बीस का रूल। सेल्स का एक बेनिफिशियल पार्ट यह है कि इसमें आपकी इनकम की कोई लिमिट नहीं है। अगर आपको सही ट्रेनिंग मिली है, अगर आप क्वालिफाइड हैं और सही मार्केट में सही प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, तो आप इतना पैसा कमा सकते हैं कि जिसकी कोई लिमिट नहीं है। सेल्स हमारी सोसाइटी में इकलौती फील्ड है जहां आप बहुत कम क्वालिफिकेशन या ट्रेनिंग से स्टार्ट कर सकते हैं। किसी भी बैकग्राउंड से इसमें एंटर कर सकते हैं और तीन से बारह महीने में एक्सीलेंट पैसे बना सकते हैं। अब आइए जानते हैं सेल्स में अस्सी बीस का रूल कैसे काम करता है। राइटर ट्रेसी लिखते हैं कि जब उन्होंने सेल्स स्टार्ट किया था तो उन्हें किसी ने पैरेटो के अस्सी बीस प्रिंसिपल के बारे में बताया था, जिसका मतलब है कि बीस परसेंट टॉप सेल्स पीपल पैसा कमाते हैं और बॉटम के अस्सी परसेंट सिर्फ और सिर्फ बीस परसेंट पैसे कमाते हैं। उन्होंने जब इस बात को सुना तो उन्हें एक नया नॉलेज मिला। उस नॉलेज ने उनकी आंखें खोल दी थी और उसी समय उन्होंने डिसाइड किया कि उन्हें उन बीस परसेंट टॉप सेल्स पीपल की लिस्ट में जगह बनानी है। और उन्होंने इस बुक में जो कुछ बताया है उसे आप अपनी लाइफ में अप्लाई करके आप भी टॉप के बीस सेल्स पीपल की लिस्ट में अपनी जगह बना सकते हैं। इतना ही नहीं, पैरेटो का प्रिंसिपल बीस परसेंट सेल्स पीपल पर भी अप्लाई होता है, यानी कि टॉप के बीस परसेंट ग्रुप में भी जो टॉप बीस हैं, यानी टॉप के चार परसेंट, वो भी बीस परसेंट वाले उस समूह में अस्सी परसेंट पैसा कमाते हैं। यानी हर बड़ी सेल्स फोर्स में सौ में से चार या पांच लोग इतनी ज्यादा सेल्स करते हैं और पैसा कमाते हैं कि जितना बाकी के सब मिलकर भी नहीं कमा पाते।
अब आगे राइटर लिखते हैं कि कभी भी पैसे की टेंशन ना लें। टॉप के बीस परसेंट में और बाद के चार परसेंट में पहुंचने का एक बहुत अच्छा रीजन है। आपको दोबारा कभी भी पैसे की टेंशन नहीं होगी या जॉब की सेफ्टी को लेकर टेंशन नहीं लेनी होगी। एम्प्लॉयमेंट को लेकर कभी भी आप बेचैन नहीं होंगे। टॉप के बीस परसेंट या इससे भी ऊपर के ग्रुप के लोग हमारी सोसाइटी के कुछ सबसे हैप्पी पीपल होते हैं। टॉप बीस परसेंट लोग बाकी के यानी बॉटम के अस्सी परसेंट लोगों की रिक्वायर्ड इनकम के कंपेयर में सोलह टाइम्स ज्यादा कमाते हैं। ये एक शॉकिंग फिगर है। कुछ साल पहले एक बड़ी यू एस इंश्योरेंस कंपनी ने अमेरिका के कई हजार एजेंट्स पर अस्सी बाय बीस के नियम को एग्जामिन किया। तब उन्होंने पाया कि पूरी कंट्री में उनके कई ऐसे एजेंट थे जो अकेले ही दूसरे full time trained professional agent से ज्यादा सेल्स और कमा रहे थे। हालांकि वे वही प्रोडक्ट उन्हीं लोगों को उन्हीं प्राइस पर उन्हीं ऑफिसेज में यानी उन्हीं कॉम्पिटिटिव कंडीशंस में बेच रहे थे। वो आगे लिखते हैं कि सेम ईयर में उन्होंने दो अलग अलग इंडस्ट्रीज में दो ग्रुप को एड्रेस किया था। उन इंडस्ट्रीज के सभी लोगों ने जीरो से स्टार्ट किया था। वो न्यूज़पेपर से या येलो पेजेस से नंबर लेकर अपने कस्टमर्स को फोन करते थे। उन सभी ने डायरेक्टली कमीशन पर काम किया था। बट इन ग्रुप्स में सेल्स पीपल की एवरेज एनुअल इनकम आठ लाख तैतीस हजार डॉलर से लेकर आठ लाख पचास हजार डॉलर के बीच थी। इन ग्रुप्स में कुछ टॉप पीपल तो ईयरली कमीशन में कई मिलियन डॉलर कमाते थे। अगर किसी इंडस्ट्री में टॉप के बीस परसेंट लोग अस्सी परसेंट पैसा कमा सकते हैं और किसी इंडस्ट्री में टॉप की बीस परसेंट कंपनीज अस्सी परसेंट प्रॉफिट कमा सकती हैं, तो उन लोगों और ऑर्गेनाइजेशंस में डिफरेंट क्वालिटीज होती हैं जिनकी वजह से उनमें एक इनक्रेडिबल डिफरेंस दिखाई पड़ता है। इसका बिगेस्ट डिफरेंस यही है कि उन्होंने अपनी फील्ड में विनिंग एज को टच कर लिया है। विनिंग एज का कॉन्सेप्ट ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के सबसे इंपॉर्टेंट मैनेजमेंट और सेल्स आइडियाज में से एक है। इस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग मेरिट यानी काबिलियत में स्मॉल डिफरेंसेस रिजल्ट में वास्ट डिफरेंसेस की ओर ले जा सकते हैं। टॉप परफॉर्मर्स और एवरेज परफॉर्मर्स की क्वालिटीज या एबिलिटीज में भारी डिफरेंस नहीं होता। अक्सर ये तो बस कुछ छोटी छोटी चीजें होती हैं जिन्हें कंसिस्टेंटली और बार बार अच्छी तरह से करने पर भी टॉप पर पहुंच जाते हैं। आप इसे एक छोटे से एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। रेस में दौड़ने वाले कई हॉर्सेस में से जीतने वाला हारने वाले से कुछ इंच की दूरी से जीतता है। इसलिए राइटर आपको एडवाइस करते हैं कि आपका टारगेट टॉप के बीस परसेंट लोगों में पहुंचना होना चाहिए, फिर टॉप के दस परसेंट में, फिर टॉप के पाँच परसेंट में, then finally top के चार परसेंट में शामिल होना चाहिए। इस बुक का मेन पर्पस आपको टॉप पर पहुंचाना है।
आप आज जहां पर हैं वहां से ये बुक आपको उस जगह ले जाएगी जहां पर पहुंचने का आपका सपना है या आप वहां फ्यूचर में पहुंचना चाहते हैं। आपको अपनी इंडस्ट्री में हाईएस्ट पेड पीपल में से एक बनना है तो इस बुक समरी की आगे की बातों को भी गौर से सुनते चलें और इसकी बताई हुई बातों को अपनी प्रोफेशनल लाइफ में अप्लाई करें। तो आइए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर। मेरे साथ यूं ही बने रहें और सुनते रहें psychology of selling की ऑडियो बुक समरी। टॉप के सेल्स पीपल की क्वालिटीज। सेल्स पीपल हॉर्सेस के कंपैरिजन में हार्मफुल कंडीशंस में रहते हैं। उन्हें कोई कॉन्सोलेशन प्राइजेस नहीं मिलते। अगर कोई हॉर्स सेकंड या थर्ड नंबर पर आता है तब भी उसे पैसे मिलते हैं, बट सेल्स की फील्ड में विनर ही सब कुछ पाता है। जो टॉप सेल्स पर्सन अपनी सेल्स को गवा देता है उससे कुछ नहीं हासिल होता, भले ही उसने सेल्स की प्रोसेस में कितने ही घंटे क्यों ना इन्वेस्ट किए हों। सेल्स की फील्ड में आपको अच्छे रिजल्ट पाने के लिए आपको थोड़ा सा बेटर और डिफरेंट बनना होगा, ताकि इससे आपकी इनकम में एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिफरेंस आ जाए। जब आप एक छोटी सी बढ़त हासिल कर लेते हैं तो फिर कंपाउंड इंटरेस्ट की तरह ये बढ़ती चली जाती है। आपको फिर से थोड़ा डिफरेंट होना होता है। जब आप अपनी एक्स्ट्रा एबिलिटीज को यूज करते हैं तो आप बेटर होते चले जाते हैं। आप जितने बेटर बनते चले जाते हैं आपको उतने ही बेटर रिजल्ट्स भी मिलते हैं। आप जल्द ही और ज्यादा आगे पहुंच जाते हैं। कुछ लोग तो कुछ महीनों में ही दूसरे और सक्सेस पीपल की तुलना में पांच से दस गुना ज्यादा कमाने लगते हैं। अब आइए जानते हैं कि टॉप सेल्स पीपल की क्या क्वालिटीज होती हैं। उनकी ये क्वालिटीज सक्सेसफुल सेल्स पीपल को एवरेज सेल्स पीपल की भीड़ से सेपरेट करती हैं। उनकी इन क्वालिटीज का पता इंटरव्यूज, सर्वेज और एक्सटेंसिव रिसर्च के थ्रू लगाया गया है। उनकी दो सबसे बड़ी खासियत होती है। फर्स्ट, कोई भी इन क्वालिटीज के साथ पैदा नहीं होता। सेकंड, इन सभी क्वालिटीज को प्रैक्टिस से सीखा जा सकता है। आप उन क्वालिटीज को डेवलप कर सकते हैं जो आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ की क्वालिटी की ऑलमोस्ट गारंटी देती है। पहले लोगों में बिलीव था कि लोग सक्सेसफुल इसलिए होते थे क्योंकि वो राइट फैमिली से आते थे, उनके पास राइट एजुकेशन और राइट कॉन्टैक्ट्स होते थे, उन्हें स्कूल में अच्छे ग्रेड मिलते थे। ऐसे ही दूसरे मेजरमेंट भी थे जिससे उनकी सक्सेस को मेजर किया जाता था। बट फिर रिसर्चर्स को पता चला कि कई लोग ऐसे भी थे जिन्होंने इनमें से कोई भी बेनिफिट्स के बिना शुरुआत की थी, बट इसके बाद भी वे अपने प्रोफेशन के टॉप पर पहुंचे। इसलिए अगर आपके पास पहले से ही ऐसी कोई क्वालिटीज नहीं है तो आप टेंशन ना लें, आप जीरो से स्टार्ट करें। अगर आप सही डायरेक्शन और सही लर्निंग के साथ आगे बढ़ते हैं तो आपको टॉप पर पहुंचने से कोई नहीं रोक सकता। इसका एक सबसे अच्छा बेस्ट प्रूफ वे नए इमिग्रेंट्स हैं जो अमेरिका में आते हैं तो उनके पास ज्यादा पैसे नहीं होते, कॉन्टैक्ट्स नहीं होते, स्कूल और यूनिवर्सिटी का कोई अच्छा बैकग्राउंड नहीं होता, उन्हें लिमिटेड इंग्लिश आती है और वो बहुत वल्नरेबल पोजीशन में होते हैं।
बट कुछ सालों में वे हर मुश्किल से निकल जाते हैं और अपनी फील्ड में लीडर बन जाते हैं। अपने सेमिनार में ट्रेसी हमेशा दुनिया भर के मैन एंड वीमेन से मिलते हैं जो इस कंट्री में जीरो के साथ आए थे और आज टॉप के सेल्स पीपल में शामिल हैं, अच्छा पेमेंट पाते हैं और कई तो सेल्फ मेड मिलेनियर्स भी हैं। सक्सेस इंसान के दिमाग में होती है। राइटर कहते हैं कि सेल्स पर्सन के दिमाग में जो कुछ भी चलता है वही सारे गेम को फिक्स करता है। कुछ साल पहले हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने सोलह हज़ार सेल्स पीपल पर एक स्टडी की थी। इस स्टडी में उन्होंने पाया कि सेल्स में सक्सेस और फेलियर को तय करने वाले सभी बेसिक क्वालिटीज मेंटल थी। अगर किसी इंसान में कुछ सर्टेन क्वालिटीज होती थी तो वो सक्सेस हो जाता था। अगर आप इस साइकोलॉजिकल क्वालिटीज को डेवलप कर लेते हैं तो ये आपकी सक्सेस की फाउंडेशन बना देती है। अगर आपको किसी बड़ी बिल्डिंग को बनाना है तो आपको उस बिल्डिंग की फाउंडेशन की उतनी ही गहरी खुदाई करनी पड़ेगी, क्योंकि फाउंडेशन जितनी गहरी होती है बिल्डिंग को उतना ही ऊपर बिल्ड करने में आसानी होती है। राइटर आपको एडवाइस देते हैं कि आप अपनी मैक्सिमम पोटेंशियल का यूज करें। एवरेज सेल्स पर्सन अपनी एबिलिटी के सिर्फ एक छोटे से पार्ट का यूज करते हैं। एक रिसर्च से पता चला है कि एक कॉमन मैन अपनी लगभग दस परसेंट से ज्यादा पोटेंशियल का कभी यूज नहीं करता। इसका मतलब यह है कि हर इंसान के अंदर कम से कम नब्बे परसेंट या इससे ज्यादा पोटेंशियल रहता है जिसका यूज नहीं किया जाता। जब आप ये सीख जाते हैं कि अपनी इस एक्स्ट्रा नब्बे परसेंट पोटेंशियल को कैसे यूज करें तो आप खुद को टॉप इनकम ग्रुप में पहुंचा देते हैं। फिर राइटर आगे लिखते हैं कि अगर आपको अपनी फील्ड के top ten percent sales people में से एक बनना है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये फाइंड आउट करना है कि टॉप टेन परसेंट में कौन लोग आते हैं। अपने बिजनेस में एवरेज परफॉर्मेंस को फॉलो करने के बजाय लीडर्स को फॉलो करें। खुद को टॉप के पीपल से कंपेयर करें। आप एक बात दिमाग में रख लें, कोई भी आपसे बेटर नहीं है और कोई भी आपसे ज्यादा स्मार्ट नहीं है। अगर कोई आपसे बेटर कर रहा है तो इसका बस ये मतलब है कि उसने सेल्स की फील्ड में कॉज एंड इफेक्ट के रिलेशनशिप को आपसे पहले एक्सप्लोर कर लिया है। तो आइए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर। Self concept. Bertrand Russell ने कहा था कि कोई भी चीज की जा सकती है। इस बात का सबसे बड़ा प्रूफ यह है कि कोई उसे पहले ही कर चुका है। इस चैप्टर में हम सेल्फ कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे। सेल्फ कॉन्सेप्ट की खोज ट्वेंटिएथ सेंचुरी में साइकोलॉजी एंड ह्यूमन परफॉर्मेंस की फील्ड में सबसे नोटेबल खोज थी। आपका सेल्फ कॉन्सेप्ट उन बिलीफ्स का एक सेट होता है जो आपके खुद के बारे में बताते हैं, यानी आप लाइफ के हर एरिया में खुद को किस तरह से देखते हैं और अपने बारे में क्या सोचते हैं।
आपका सेल्फ कॉन्सेप्ट आपके सबकॉन्शियस कंप्यूटर का मास्टर प्रोग्राम है। ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम जैसा ही है जो आपके द्वारा कही चीज, महसूस की गई हर चीज को तय करती है। आपके सेल्फ कॉन्सेप्ट और आपके परफॉर्मेंस के बीच एक डायरेक्ट रिलेशनशिप है। आपकी आउटवर्ड परफॉर्मेंस हमेशा आपकी सेल्फ कॉन्सेप्ट की लाइन में होती है। आपकी लाइफ में सारे चेंजेस और इंप्रूवमेंट तभी स्टार्ट होते हैं जब आप अपनी सेल्फ कॉन्सेप्ट यानी अपनी इनर प्रोग्रामिंग को इंप्रूव करते हैं। सेल्स में आपके सेल्फ कॉन्सेप्ट का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। फॉर एग्जाम्पल, सेल्स की फील्ड में प्रोस्पेक्टिंग के कॉन्टेक्स्ट में आपका अपने बारे में एक सेल्फ कॉन्सेप्ट होता है। अगर आपका सेल्फ कॉन्सेप्ट ऊंचा और पॉजिटिव है तो आपको प्रोस्पेक्टिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। आप मॉर्निंग में उठते हैं और नए लोगों से मिलने के लिए क्यूरियस रहते हैं। आप प्रोस्पेक्टिंग में सक्सेसफुल और कॉन्फिडेंट होते हैं, इसलिए आप सेल्स को लेकर हमेशा एनर्जेटिक रहते हैं। अगर प्रोस्पेक्टिंग के कॉन्टेक्स्ट में आपकी सेल्फ कॉन्सेप्ट कमजोर है तो आप डर और एंजाइटी के साथ प्रोस्पेक्टिंग करने जाएंगे। आप इसे अपने कंफर्ट जोन में रहकर करना चाहेंगे। प्रोस्पेक्टिंग का आइडिया आते ही आप टेंस और रेस्टलेस हो जाएंगे। आप इसे कम से कम करेंगे और कॉन्स्टेंटली इससे बचने के तरीके सोचते रहेंगे। ये सेल्स के हर दूसरे एरिया के बारे में भी सच है। राइटर आपको आगे सजेस्ट करते हैं कि आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना होगा। आप अपनी सेल्स की रेवेन्यू को सिर्फ एक ही तरीके से इंक्रीज कर सकते हैं। आप जितना अमाउंट कमाते हैं उसके हिसाब से अपने कंफर्ट जोन के दायरे को बढ़ाएंगे। अगर आपका कंफर्ट जोन आपको हर साल फिफ्टी थाउजेंड डॉलर कमाने के लिए मोटिवेट करता है तो आप अपने कंफर्ट जोन के दायरे को और एक्सपैंड कर सकते हैं। उसे एक लाख डॉलर हर साल करें। यानी आप ये ठान लें कि जब तक आप अपने टारगेट को अचीव नहीं करेंगे तब तक आप चैन से नहीं बैठेंगे। आपको अपने फाइनेंशियल थर्मोस्टेट को फिर से सेट करने की जरूरत है। आप अंदर से जितना कमा सकते हैं बाहर उससे ज्यादा कभी नहीं कमा सकते। यानी आप दिमाग में जो ठान लेते हैं उससे ज्यादा आप कभी हासिल नहीं कर पाएंगे। आपका ये इनकम थर्मोस्टेट आपके टेम्परेचर को तय करता है। जैसा कि आप जानते हैं, जब किसी थर्मोस्टेट को एक सर्टेन टेम्परेचर पर सेट कर दिया जाता है तो ये कंटिन्यूअसली हीट और कूल को बैलेंस करता रहेगा ताकि रूम का टेम्परेचर स्टेबल बना रहे। इसी तरह अगर आप खुद को फिफ्टी थाउजेंड डॉलर साल वाला इंसान मानते हैं तो आप कंटिन्यू ऐसे काम करेंगे जो आपकी इनकम को फिफ्टी थाउजेंड डॉलर साल पर ही स्टेबल रखेगी। कुछ लोग ऐसे भी हैं कि एक खास महीने में सर्टेन अमाउंट अर्न करने का टारगेट बनाते हैं और वो उसे हाफ अ मंथ में ही अर्न कर लेते हैं, तो वो नेक्स्ट टू वीक्स तक सेल्स करना बंद कर देते हैं, अपने कंफर्ट जोन में चले जाते हैं और फिर वो नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट तारीख का वेट करते हैं ताकि साइकोलॉजिकली खुद को फिर से सेल्स की ओर ले जा सकें। ये बहुत ही कॉमन बात है, ऐसा बहुत से सेल्स पर्सन करते हैं।
आगे राइटर लिखते हैं कि आपको अपने पास्ट से निकलना होगा, क्योंकि पास्ट आपको होल्ड करके रखता है। आपको उससे बाहर आना ही होगा, क्योंकि अगर आप उससे बाहर नहीं आएंगे तो आप ज्यादा अर्न नहीं कर पाएंगे। क्योंकि अगर आप एक पुअर फैमिली से आते हैं तो आप एक अनकॉन्शियस लेवल पर डिसीजन लेते हैं कि आप ज्यादा अर्न नहीं कर पाएंगे, और यही ट्रूथ होता है। ऐसे ही वो एक यंग मैन का एग्जाम्पल देते हैं जो फार्मिंग बैकग्राउंड से आता था। वो विलेज से निकलकर शहर पहुंचा और फार्मर्स को सैटेलाइट डिश सेल करने लगा। उस सेल्समैन ने अपनी लाइफ में कभी ज्यादा पैसे नहीं कमाए थे, बट उसकी किस्मत अच्छी थी। उस साल फार्मर्स की फसल अच्छी हुई थी तो वे उससे पांच हजार डॉलर की सैटेलाइट डिश खरीदने लगे। वो इतनी तेजी से पैसा अर्न कर रहा था कि उसने कभी सपने में भी उतने पैसे के बारे में नहीं सोचा था। वो दो डिश बेचता था तो वो अपनी अर्निंग से इतना घबरा जाता था कि उसकी हार्ट बीट बढ़ जाती थी। वो अपने अपार्टमेंट में जाकर लाइट ऑफ करके बहुत देर तक सोचता रहता था। यहाँ यही कहना है कि आपको अपनी इनकम को बढ़ाने के लिए आपको अपने फाइनेंशियल गोल्स को पहले से अपने दिमाग में हासिल करना होगा, अपनी मेंटालिटी को चेंज करना होगा, आपको अपनी सेल्फ कॉन्सेप्ट के लेवल को ग्रेजुअली इंक्रीज करना चाहिए, जब तक कि आप खुद को हाई अर्नर के रूप में सोचने ना लगें, देखने ना लगें और फील ना करने लगें। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर। एक सेल्स पर्सन का एवरेज दिन। कुछ साल पहले कोलंबिया यूनिवर्सिटी की एक स्टडी में यह पाया गया कि एक एवरेज सेल्स पर्सन डेली करीब डेढ़ घंटे काम करता है। उन्होंने ये भी पाया कि पहली सेल्स कॉल मॉर्निंग में करीब ग्यारह बजे से पहले नहीं की जाती है। Last usually afternoon around three thirty बजे की जाती है और उसके कुछ टाइम बाद ही एवरेज सेल्स पर्सन काम करना बंद कर देता है। वो दोबारा ऑफिस लौट जाता है या घर चला जाता है। ज्यादातर सेल्स पीपल मॉर्निंग में बहुत सारा टाइम रेडी होने, कॉफी पीने, बातें करने, न्यूज़पेपर पढ़ने और इंटरनेट पर सर्फिंग करने में बिता देते हैं। फिर वो बाहर जाकर लंच के ठीक पहले एक कस्टमर से मिलते हैं। प्रोस्पेक्ट्स के साथ सेकंड मीटिंग अराउंड दो बजे तक हो पाती है। इसके बाद average sales person rest mode में चला जाता है। उसका डेली कस्टमर्स के साथ फेस टू फेस मीटिंग में टाइम स्पेंड करने का टाइम करीब नब्बे मिनट ही हो पाता है। ये एवरेज है। आधे इस एवरेज के अबव होते हैं, आधे इस एवरेज के बिलो होते हैं। इसलिए अगर आपको एवरेज सेल्स पर्सन की भीड़ से अलग हटना है तो आपको दिमाग में बिठा लेना है कि आपको हर दिन एक इंसान को अपने प्रोडक्ट या सर्विसेज को सेल करना है। जब आप ऐसा करते हैं तो आप अपना टाइम वेस्ट नहीं करते। आप मॉर्निंग में उठते हैं और ज्यादा से ज्यादा देर तक काम करते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको एवरेज सेल्स पर्सन की भीड़ से अलग होना है तो रिजेक्शन से बिल्कुल भी ना डरें। सेल्स में सक्सेस के लिए दो इंपॉर्टेंट बेसिक क्वालिटीज होनी चाहिए, करेज और डिवोशन।
डेली मॉर्निंग में उठकर फेलियर और रिजेक्शन के फियर को रिलेंटलेसली फेस करने के लिए करेज को इकट्ठा करें। कांस्टेंट मुश्किलों और डिसअपॉइंटमेंट्स के बावजूद डेली फील्ड में निकलते रहने के लिए डिवोशन की जरूरत होती है। सबसे अच्छी बात यह कि करेज एक हैबिट है, इसलिए आप इस हैबिट को डेवलप करके अपनी लाइफ में इंक्लूड कर सकते हैं। करेज भी मसल्स की तरह होती है, आप इसका जितना ज्यादा यूज करेंगे आप उतने ही ज्यादा पावरफुल बनते चले जाएंगे। फाइनली आप उस पॉइंट पर पहुंच जाएंगे जहां आप ऑलमोस्ट फियरलेस बन जाते हैं। इसके बाद आपका करियर रॉकेट की तरह उड़ता चला जाएगा। राइटर आगे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात बताते हैं वो ये है कि अस्सी परसेंट सेल्स पांचवी मुलाकात या क्लोजिंग के प्रयास के बाद ही पूरी होती है। फिफ्थ मीटिंग के बाद जब आप अपने कस्टमर से खरीदने का निर्णय लेने को कहते हैं तभी आपकी ज्यादातर सेल्स होती है। स्पेशली जब आप अपने कस्टमर से ये चाहते हैं कि वो एक कंपनी से सामान खरीदना छोड़ दे और आपकी कंपनी से सामान खरीदना शुरू कर दे। इसीलिए आप पहली बार में ही किसी को अपना प्रोडक्ट या सर्विस सेल करने की कोशिश ना करें। पहले उससे अपॉइंटमेंट लें और मिलें। पांच बार का मतलब ये नहीं कि आप अपने कस्टमर के साथ पांच घंटे स्पेंड करें। इसका सिंपल सा मतलब ये है कि आपको उससे पांच बार या उससे ज्यादा बार मिलने की जरूरत होती है। आपको एक अपॉइंटमेंट लेना होता है, उससे जाकर प्रोस्पेक्ट्स के साथ मिलना होता है, उससे बात करनी होती है और उसे बताना होता है कि आप और आपकी कंपनी उसको अच्छी सर्विस प्रोवाइड करने के लिए रेडी है। आप उसके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज लेकर आए हैं। जब आप उससे पांच बार मिलते हैं तो वो पांच बार किसी तरह से आपसे मिलने को कहता है, तो वो आपके प्रोस्पेक्ट्स में इंटरेस्ट लेना स्टार्ट कर देता है। यही कारण है कि ज्यादातर सेल्स पर्सन सेल्स की जॉब को छोड़ देते हैं। वो दो या तीन बार में ही घबरा जाते हैं और होपलेस होकर गिव अप कर जाते हैं। कभी-कभी तो आप इस बात से भी होपलेस हो जाते हैं कि आप जितनी बार उस कस्टमर से मिलने जाते हैं उतनी बार वो आपके प्रोडक्ट से और आपसे अनअवेयर होता है। आपको फिर से बताना पड़ता है, तो आपको लगता है कि आपकी उसकी नजर में कोई वैल्यू ही नहीं है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि लोग प्रोडक्ट्स या सर्विस के बारे में ज्यादा सोचते नहीं। अगर वो आपसे ये कहते हैं कि मुझे इस बारे में सोचने का समय दें, तो आपके सामने ये डिक्लेयर कर रहा है कि मीटिंग is over और आपने इस प्रोस्पेक्ट में टाइम एंड एनर्जी का अपना पूरा इन्वेस्ट बर्बाद कर दिया। इसलिए आपको इससे डिस्करेज नहीं होना है। ऐसे कई ओकेजन्स आएंगे जब आपको आपके कस्टमर से ऐसे आंसर्स मिलेंगे, बट इसके बाद भी आपको डटे रहना है। आपको फेलियर और रिजेक्शन के बारे में ज्यादा नहीं सोचना।
कस्टमर का रिजेक्शन आपको बुरा इंसान नहीं बनाता। कोई भी आपकी पर्सनैलिटी को रिजेक्ट नहीं करता, वो आपके ऑफर या आपके प्रेजेंटेशन या आपकी प्राइस को नो बोलता है। इसलिए ऐसे रिजेक्शन को पर्सनली कभी ना लें, क्योंकि बहुत से लोग उनको पर्सनली ले लेते हैं और ये सोचना शुरू कर देते हैं कि शायद वो एक अच्छे इंसान नहीं है, जिसकी वजह से उनका सेल्स एंथुजियाज्म डाउन पड़ जाता है और वो लोग अपनी प्रोस्पेक्टिंग को कम करने लगते हैं और जल्दी ही एक एवरेज सेल्स पर्सन की भीड़ में शामिल हो जाते हैं। फिर वो किसी से ना मिलने के लिए नए नए बहाने ढूंढने लगते हैं। बस आपको किसी भी रिजेक्शन और डर को पर्सनली नहीं लेना है। रिजेक्शन को एनर्जी की तरह लें और फिर एक नए कॉल के लिए रेडी हो जाएं। पिछले में जो कमी थी उसको अगले में दूर करने की कोशिश करें। हर बार आप कुछ नया सीखेंगे। तो आइए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर। मेरे साथ यूं ही बने रहें और सुनते रहें the psychology of selling की ऑडियो बुक समरी। अपना गोल सेट करें। डैन डियरडॉर्फ कहते हैं कि अगर मेरे पास सही गोल है और मैं अपने नॉलेज की हेल्प से बेस्ट सोल्यूशन को फॉलो करता हूं तो हर चीज परफेक्ट हो जाती है। अगर मैं सही चीज करता हूं तो मैं जानता हूं कि मैं सक्सेस होने वाला हूं। सक्सेस को अचीव करने के लिए आपको एग्जैक्टली ये डिसाइड करना जरूरी है कि आप हर साल कितने पैसे अर्न करना चाहते हैं। अगर आप अपने रेवेन्यू गोल के बारे में कंप्लीटली क्लियर नहीं है तो आपकी सेल्स एक्टिविटीज सही से काम नहीं करेंगी। आप उस इंसान की तरह होंगे जो कोहरे में किसी शिकार पर निशाना लगाने की कोशिश कर रहा है। आप उस पर निशाना नहीं लगा सकते, भले ही आप वर्ल्ड के बेस्ट शूटर क्यों ना हो। आप उस पर कैसे निशाना लगा सकते हैं जिसे आप ठीक से देख ही नहीं सकते? आप सबसे पहले अपनी एनुअल इनकम टारगेट को सेट करें। इसे सेट करने के लिए खुद से सवाल करें कि आप नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ्स में कितना पैसा अर्न करने का इरादा रखते हैं। आपका एग्जैक्ट अमाउंट क्या है, उसे किसी पेपर पर लिख लें। ये आपका वो गोल बन जाता है जिसे अचीव करने के लिए आप पूरे साल अपनी पूरे कंसंट्रेशन के साथ जुटते हैं। हर फील्ड के टॉप सेल्स पर्सन्स एग्जैक्टली बता सकते हैं कि वो हर साल और हर साल के हर भाग में कितना पैसा कमाने वाले हैं। अगर आप उनसे पूछेंगे तो आपको एग्जैक्ट अमाउंट बता देंगे कि उनकी डेली का इनकम गोल कितना है। आपको एक ऐसे गोल की जरूरत है जो रियलिस्टिक तो हो बट साथ में चैलेंजिंग भी हो। लो परफॉर्मिंग सेल्स पीपल को जरा भी आइडिया नहीं होता कि वो कितना अर्न करने जा रहे हैं। उन्हें एंड ऑफ the year तक इंतजार करना होता है और फिर अपने टैक्स फॉर्म फिलिंग करते टाइम उन्हें पता लगता है कि उन्होंने उस साल कितना पैसा कमाया। उनके हर दिन, month, year financial point of view से एक्साइटिंग न्यू वेंचर होता है। उन्हें इस बात का जरा भी आइडिया नहीं होता कि वो आखिर में किस जगह पर पहुंचने वाले हैं। अपने गोल को सही तरीके से अचीव करने के लिए आपको अपने गोल्स को लिखना चाहिए, यानी आपके गोल्स रिटर्न होने चाहिए, तभी वे इफेक्टिव होते हैं। कई बार लोग अपने गोल को पेपर पर नहीं लिखना चाहते। उनका मानना है कि अगर वो उसे अचीव नहीं कर पाएंगे तो क्या होगा।
इससे उन्हें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बट आपको ये समझना चाहिए कि अगर आप अपने गोल को लिखने का काम करते हैं तो फिर उनके हासिल करने के चांसेस वन थाउजेंड परसेंट बढ़ जाते हैं। इसके साथ ही आपकी एक्सपेक्टेशन भी बढ़ जाती है और आप अपनी एक्सपेक्टेशन से बहुत जल्द ही उसे अचीव कर लेते हैं। बस आपको ये बात दिमाग में बिठा लेना है कि भले ही आप अपने गोल शेड्यूल टाइम पर हासिल ना कर पाएं, तो भी आपके पास एक गोल होना चाहिए, क्योंकि गोल ना होने से बेटर गोल होना होता है। एक बार जब आप अपने एनुअल रेवेन्यू और सेल्स टारगेट को सेट कर लें तो फिर उन्हें मंथ में ब्रेक कर लें, फिर मंथ्स को वीक्स में ब्रेक कर लें। यानी राइटर ट्रेसी आपको ये बताना चाहते हैं कि आप एनुअल गोल को हासिल करने के लिए वीकली और मंथली गोल्स को भी सेट कर लें। सेल्स टारगेट को सेट करने का लास्ट स्टेप यह है कि आप अपने सेल्स टारगेट को हासिल करने के लिए उन स्पेसिफिक एक्टिविटीज को अच्छे से करेंगे जो आपको करनी होगी। आपको कस्टमर्स के साथ अपने अपॉइंटमेंट लेने के लिए कितने फोन कॉल करने होंगे, आपको सेल्स की एक सर्टेन लेवल को हासिल करने के लिए कितने प्रेजेंटेशंस देने होंगे और कितनी बार कॉल बैक करना होगा। इन सभी चीजों का एक सेटअप रेडी कर लें। एक्टिविटीज की प्लानिंग बनाने के लिए हमेशा ये जानना इंपॉर्टेंट होता है कि सेल्स एक्टिविटीज को कंट्रोल किया जा सकता है। आप ये डिसाइड नहीं कर सकते कि कोई पर्टिकुलर सेल कहां से आएगी, बट आप उन एक्टिविटीज को कंट्रोल कर सकते हैं जिनसे आपको सेल्स हासिल होगी, और अपनी एक्टिविटीज को कंट्रोल करके आप इनडायरेक्टली अपने सेल्स रिजल्ट को कंट्रोल कर सकते हैं। जब आप वीक्स, मंथ्स और ईयर के गोल्स को सेट कर लेते हैं और एवरी डे सिस्टमैटिकली उन्हें हासिल करने के डायरेक्शन में काम करना स्टार्ट कर देते हैं, तो आप उन गोल्स को अपनी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा आसानी से हासिल कर लेंगे। जब भी आप अपने सेल्स लाइफ के हर पार्ट के लिए क्लियर एंड स्पेसिफिक गोल बनाना शुरू कर देंगे तो उससे मिलने वाले रिजल्ट्स को देखकर अमेज्ड रह जाएंगे। बस आपको दिमाग में एक चीज बिठा लेनी है कि गोल सेट करने से ही सब कुछ होगा। अब आपको लग रहा होगा कि गोल सेट करने से ऐसा क्या होता है। एक्चुअली उस चीज को पाने की पॉसिबिलिटीज बढ़ जाती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि किसी गोल को लिखने का काम ही आपके सबकॉन्शियस माइंड में इसकी प्रोग्रामिंग कर देता है। एक बार जब आप अपने सबकॉन्शियस माइंड में किसी गोल की प्रोग्रामिंग कर देते हैं तो ये खुद में एक पावरफुल टूल बन जाता है। आपका सबकॉन्शियस माइंड डेली चौबीस घंटे काम करता है। जागते टाइम, नींद में भी ये आपके गोल्स को हासिल करने के लिए तेजी से गाइड करने लगता है। फिर आपका सबकॉन्शियस माइंड आपको अपने आसपास की अपॉर्चुनिटीज और पॉसिबिलिटीज के लिए अलर्ट करता है। ये आपको डिस्कशन के लिए सही थॉट देता है। कई बार तो सेल्स रिलेटेड डिस्कशन के बीच में आपको कई अच्छे आइडियाज भी देता है। एक बार जब आप अपने सबकॉन्शियस माइंड में किसी गोल की प्रोग्रामिंग कर लेते हैं तो ये आपको कॉन्स्टेंटली मोटिवेट करता है कि आप इसे हासिल करने के लिए नेसेसरी चीजें करने लगते हैं। तो आइए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर।
I like myself. Writer Tracy आपको एडवाइस देते हैं कि एक स्पाइरल नोटबुक लें और उसमें अपने सभी गोल्स को नोट कर लें जिन्हें आप आने वाले सालों में अचीव करना चाहते हैं। हर उस चीज की लिस्ट बनाएं जिसे आप अपनी लाइफ में पाना चाहते हैं या करना चाहते हैं। इमेजिन करें कि इस लिस्ट में आप जो भी नोट करते हैं, हर चीज आपके पास बिल्कुल राइट वे से राइट टाइम पर आने वाली है। आपको उस नोटबुक में यह लिखना है कि मानो आप उसे पाने के लिए खजाने का ऑर्डर दे रहे हो। जब भी आपके दिमाग में सेल्स से रिलेटेड कोई भी नई चीज आए तो उसे भी उस नोटबुक में नोट कर लें। आपके पास जितने ज्यादा गोल्स होंगे आपके लिए उतना ही बेटर होगा। ट्रेसी अपने एक फ्रेंड का जिक्र करते हुए बताते हैं कि उनका एक फ्रेंड जब सेल्स की फील्ड में अपना करियर स्टार्ट कर रहा था तब उसने ये प्रैक्टिस स्टार्ट की। उसने आने वाले सालों के लिए अपने तीन सौ पचास गोल्स सेट किए। जब भी वो न्यूज़पेपर पढ़ता या टीवी देखता और कोई चीज उसे पसंद आ जाती तो वो उसे अपनी नोटबुक में नोट कर लेता था। वो हर वीक अपने गोल्स को पढ़ता, उनका रिव्यू करता और न्यू गोल्स को उसमें ऐड करता था। विद इन अ ईयर एक कॉम्पिटिटिव मार्केट में जीरो से स्टार्ट करते हुए वो अपनी फील्ड के सबसे सक्सेसफुल सेल्स पीपल में से एक बन गया। उसने अपनी इंडस्ट्री के सभी सेल्स पर्सन के रिकॉर्ड्स को ब्रेक कर दिया। न्यूज़पेपर्स ने तो उसे सेल्स सुपरस्टार डिक्लेयर कर दिया था। वो आगे लिखते हैं कि जब वो अपने उस फ्रेंड से मिले तो उसने उन्हें बताया कि अपने गोल्स को लिखना और उन्हें रिव्यू करना ही उस मोटिवेशन और एंथुजियाज्म का बुनियादी कारण था जिसने उसे सक्सेस तक पहुंचाया था। फिर बाद में वो रियलाइज करने लगा कि वो अनस्टॉपेबल है। राइटर आगे लिखते हैं कि वो अभी तक कई सेल्स पीपल को ट्रेनिंग दे चुके हैं। अमेरिका और पच्चीस अदर कंट्रीज में पाँच लाख से ज्यादा सेल्स पीपल को ट्रेनिंग देते टाइम उन्होंने फील किया कि गोल सेटिंग का डेडिकेशन टॉप सेल्स पीपल की सक्सेस का बिगेस्ट रीजन है। हर फील्ड में highest paid sales people goal setting के मामले में डेडिकेटेड होते हैं। वे डेली अपने गोल्स नोट डाउन करते हैं और वे ये काम बार बार करते हैं। वे अपनी लिस्ट में लगातार गोल्स ऐड करते रहते हैं। वे फिर उन्हें अपने सबकॉन्शियस और सुपर कॉन्शियस माइंड तक पहुंचाकर एक्टिवेट कर लेते हैं। वे अपनी लाइफ में उन लोगों और सिचुएशंस को अट्रैक्ट करने लगते हैं जो गोल्स हासिल करने में उनकी हेल्प करते हैं। वो आगे बताते हैं कि गोल्स सेटिंग के साथ आप मेंटल पिक्चर भी बनाएं, क्योंकि ये बहुत ही पावरफुल मेथड है जिसे आप सीख सकते हैं। आप जिस तरह का इंसान बनना चाहते हैं या आप जो भी गोल हासिल करना चाहते हैं उसकी एक क्लियर मेंटल फिल्म बनाने से ज्यादा पावरफुल मेथड कुछ नहीं है। इससे आप अपने सबकॉन्शियस माइंड की प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। मेंटल पिक्चर में खुद को काम, कॉन्फिडेंट और पावरफुल पर्सन के रूप में देखें। आप इमेजिन करें कि आप एक सक्सेसफुल और इन्फ्लुएंशियल पर्सन हैं।
अपनी फिल्म में देखें कि आप सेल्स के हर एस्पेक्ट में कैपेबल और क्वालिफाइड हैं। आप प्रोस्पेक्टिंग, प्रेजेंटिंग और क्लोजिंग में एक्सीलेंट हैं। आपका सबकॉन्शियस माइंड पिक्चर्स और स्टेटमेंट्स दोनों से एक्टिवेट होता है। जब भी आप खुद से लाउडली कुछ कहते हैं तो आपका सबकॉन्शियस माइंड उन वर्ड्स को ऑर्डर मानकर एक्सेप्ट कर लेता है। फिर वो उस ऑर्डर को हकीकत में बदलने लग जाता है। सभी पर्पस के लिए बेस्ट स्टेटमेंट है कि I like myself, I like myself, I like myself. जब भी आप I like myself कहते हैं तो आप अपने सेल्फ एस्टीम को बढ़ा लेते हैं, अपने सेल्फ कॉन्सेप्ट को बेटर कर लेते हैं और अपने हर काम को, खासतौर पर सेल्स को ज्यादा इफेक्टिव मैनर में करते हैं। इसलिए राइटर आपको सलाह देते हैं कि आप अपने सेल्फ एस्टीम को बढ़ाते रहें। जब आप किसी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट को फुल कॉन्फिडेंस और एंथुजियाज्म के साथ कहते हैं और अपने सबकॉन्शियस माइंड को इसे रियल में बदलने का ऑर्डर देते हैं तो आप अपने सभी मेंटल पावर्स को एक्टिवेट कर देते हैं। आप अपनी एनर्जी लेवल को इंक्रीज कर लेते हैं। आप पॉजिटिव एंड एंथुजियास्टिक फील करते हैं। आप अपने माइंड और इमोशंस की गाड़ी के ड्राइवर बन जाते हैं। आप कभी भी खुद को डिस्करेज या मजबूर फील ना करें। आप खुद से कहें कि I feel happy, I feel happy, I feel awesome, यानी मैं खुश महसूस करता हूं, मैं हेल्थी महसूस करता हूं और मैं जबरदस्त महसूस करता हूं। आप पूरे दिन में से कई बार रिपीट करने की हैबिट डाल लें। जब भी आप ये वर्ड्स रिपीट करते हैं तो आप हर बार ज्यादा हैप्पी और कॉन्फिडेंट फील करेंगे। आप इसे दिन में कई बार रिपीट करने के बाद इस पर गौर करेंगे तो आप सचमुच वैसा ही फील करेंगे जैसा आप पूरे दिन कहते आए हैं। इसलिए लाइफ के किसी भी पर्पस को अचीव करने के रास्ते में आने वाली प्रॉब्लम से परेशान होकर डिस्करेज ना हो। खुद को ये कहकर मोटिवेट करते रहें, you will really achieve your purpose, यानी आप अपने पर्पस को सच में हासिल कर लेंगे। तो आइए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर। पचास से सौ चीजों की लिस्ट बना लें। हम अपने इस चैप्टर में टॉप सेल्स पीपल की कुछ और क्वालिटीज के बारे में जानेंगे। सबसे पहली क्वालिटी है कि top sales people completely different होते हैं। वो अपनी सेल्स से जुड़ी मीटिंग के बारे में पहले से ही एक एडवांस प्लानिंग कर लेते हैं। अपने कस्टमर के सामने आने से पहले ही वो दिमाग में उन बातों को रिपीट कर लेते हैं जो उन्हें वे बताने वाले होते हैं। एक तरह से इसे आप मेंटल रिहर्सल कह सकते हैं। जी हाँ, वो अपनी मीटिंग से पहले एक मेंटल मीटिंग कर लेते हैं। इसे पीक परफॉर्मेंस टेक्निक कहते हैं, जिसका यूज सभी प्रोफेशनल प्लेयर्स करते हैं। यही काम सेल्स लाइन के मास्टर्स भी करते हैं। बहुत से टॉप प्लेयर्स जब भी फील्ड या कोर्ट में उतरते हैं तो वो अपने उस गेम के बारे में एक मेंटल रिहर्सल कर लेते हैं। प्रोफेशनल प्लेयर्स फील्ड पर जाने से पहले हमेशा वार्म अप और रिहर्सल करते हैं, ठीक इसी तरह प्रोफेशनल सेल्स पीपल भी मेंटल रिहर्सल करते हैं ताकि वो अपने कस्टमर्स के सामने अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दे सकें। इस मेंटल रिहर्सल के दो तरीके हैं। इसमें आप अपनी विजुअलाइजेशन की हेल्प से आने वाली सेल्स मीटिंग की मेंटल रिहर्सल कर सकते हैं। पहला है डायरेक्ट, जहां आप कस्टमर और सेल्स पोजीशन को अपने सामने देखते हैं। आप कस्टमर को स्माइल करते हुए अपनी बातों पर पॉजिटिवली रिएक्ट करते हुए देखते हैं। आप देखते हैं कि वो आपसे अग्री कर रहा है, उसे आपसे बात करना अच्छा लग रहा है, वो आपके सेल्स प्रेजेंटेशन को एंजॉय कर रहा है और आप उसे अपने प्रोडक्ट या सर्विस को सेल करने में सक्सेस हो जाते हैं। मेंटल रिहर्सल को यूज करने का दूसरा तरीका इनडायरेक्ट है। इस अप्रोच में आप एक्चुअली खुद को खुद से बाहर निकालकर खुद को और कस्टमर को सेल्स पोजीशन में देखते हैं, ठीक वैसे ही जैसे कोई थर्ड पर्सन बगल में बैठकर आप दोनों की मीटिंग देख रहा हो। जब आप इन दोनों तरीकों से खुद को अंदर और बाहर से देखने का इस्तेमाल करते हैं तो आप अपनी सेल्स प्रेजेंटेशन और पर्सनल परफॉर्मेंस की क्वालिटी को बहुत इंप्रूव कर लेते हैं। इसलिए never think small, always think big, यानी कभी भी छोटा ना सोचें, हमेशा बड़ा सोचें। नेक्स्ट ईयर के लिए अपनी इनकम टारगेट सेट करें जो आपकी पिछली बेस्ट इनकम से पच्चीस से पचास प्रतिशत ज्यादा हो। आप इस बात का पता लगाएं कि अपनी आइडियल इनकम हासिल करने के लिए आपको नेक्स्ट ईयर अपने कितने प्रोडक्ट या सर्विसेज को सेल करना होगा। अपनी अर्निंग्स और सेल्स के फीचर्स को मंथ, वीक्स और डेज में डिवाइड करके सेट कर लें कि आपने जितने पैसे कमाने का डिसीजन लिया है उसे कमाने के लिए आपको डेली कौन सा काम करना होगा। जैसा कि हम पहले ही बता चुके हैं कि डेली की प्लानिंग पहले से ही कर लें। प्रिसाइसली उन कस्टमर्स के नंबर जान लें जिन्हें आपको फोन करना है, आपको कितने लोगों से मीटिंग करना है और कितनी सेल्स करनी है। अपनी फैमिली और पर्सनल लाइफ के लिए बड़े एक्साइटिंग गोल सेट करें। पचास से सौ चीजों की लिस्ट बना लें जो आप उस पैसे से खरीदना और करना चाहते हैं जो आप नेक्स्ट ईयर अर्न करने वाले हैं। अपना हर गोल हासिल करने का एक रिटर्न प्लान बनाएं और एवरी डे अपने प्लान पर काम करें। अपने मोस्ट डिजायर्ड गोल्स को अचीव करने के लिए एक्स्ट्रा वर्क और सेक्रीफाइस के टर्म्स को चुकाने वाली कीमतें तय करें और फिर उन कीमतों को चुकाना शुरू कर दें। यानी आपको उसके लिए कितना हार्ड वर्क करना है पहले से ही उसकी प्लानिंग कर लें। पहले से ही उसकी प्लानिंग कर लें और फिर हार्ड वर्क करना स्टार्ट कर दें। राइटर आगे लिखते हैं कि कुछ sales people Columbus sales people होते हैं। कोलंबस सेल्स पीपल उन्हें कहते हैं जिन्हें कोलंबस की तरह सेल्स करनी आती है। यानी जब कोलंबस इंडिया का रास्ता खोजने के लिए चला तो उसे ये नहीं मालूम था कि वो कहां जा रहा है, यानी वो स्टार्टिंग में ऐसे ही निकल पड़ा था। जब वो अमेरिका पहुंचा तब उसे मालूम नहीं था कि वो किस जगह पर आ गया है, और जब वो स्पेन लौटा तब भी उसे ये नहीं मालूम था कि वो किस जगह से होता हुआ वहां आया है। कई सेल्स पीपल भी ऐसे होते हैं, वो सुबह सिर्फ एक रफ आइडिया के साथ निकलते हैं उन्हें ये नहीं मालूम होता कि वो कहां जा रहे हैं। जब वो अपने कस्टमर के घर या ऑफिस पहुंचते हैं तो वो पहली बात कह देते हैं जो उनके मुंह से निकल जाती है, यानी वो अपनी मीटिंग की प्री प्लानिंग नहीं करते। और जब ऑफिस से वापस लौटते हैं तो उन्हें पक्का पता नहीं होता कि वो कहां गए थे और क्या हुआ था। इसलिए राइटर कहते हैं कि आपको अपनी मीटिंग्स की पहले से ही प्लानिंग करनी चाहिए। इससे आपको अपनी सर्विसेज या प्रोडक्ट को सेल करने में बहुत आसानी होगी और आपके अपने एनुअल टारगेट को हासिल करने में मदद मिलेगी। जैसा कि डब्ल्यू क्लेमेंट स्टोन कहते हैं कि आप भी डिसाइड कर सकते हैं कि आप क्या चाहते हैं। आप अपने गोल्स, ऑब्जेक्टिव्स और डेस्टिनेशंस को चूज कर सकते हैं। तो आइए इसी पावरफुल स्टेटमेंट के साथ चलते हैं अपने अगले चैप्टर पर। मेरे साथ यूं ही बने रहें और सुनते रहें the psychology of selling की ऑडियो बुक समरी अपने दोस्त चेतन के साथ। ये समझ गए तो आप कुछ भी सेल कर सकते हो। गैलीलियो कहते हैं कि जब गोल सेट करके मैं अपने नॉलेज के हिसाब से बेस्ट सोल्यूशन को फॉलो करता हूं तो हर चीज सही हो जाती है। तो अगर मैं सही चीज करता हूं तो मैं जानता हूं कि मैं सक्सेसफुल होने वाला हूं। सेल्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, वो इंपॉर्टेंट स्टेप होता है जिस पर सेल्स की पूरी प्रोसेस डिपेंड करती है। ये इंपॉर्टेंट स्टेप अपने कस्टमर की नीड्स को एक्यूरेटली आइडेंटिफाई करने की एबिलिटी है। चाहे जितना टाइम लगे, चाहे जितना क्वेश्चंस पूछना जरूरी हो, सब कुछ करें, बट एग्जैक्टली पता लगाएं कि इस खास कस्टमर को इस टाइम आपका प्रोडक्ट या सर्विस खरीदने की जरूरत क्यों है। यानी अपने इस चैप्टर में हम जानेंगे कि लोग कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस क्यों खरीदते हैं। अगर आप कस्टमर की नीड्स को एक्यूरेटली नहीं पहचान पाएंगे तो सेल्स की पूरी प्रोसेस ही स्टॉप हो जाएगी। कोई भी इंसान आपका प्रोडक्ट या सर्विसेज क्यों खरीदता है, इसके बहुत से रीजंस होते हैं। बस आपको ये बात समझ लेनी है कि लोग आपके नहीं उन रीजंस को खरीदते हैं। नौसिखिए सेल्स पीपल एक बहुत बड़ी मिस्टेक ये करते हैं कि वो कस्टमर को अपने रीजंस से सेल करना चाहते हैं, उन रीजन से नहीं जो कस्टमर्स को इंपॉर्टेंट स्टेप लेने के लिए मोटिवेट करता हो। किसी चीज को खरीदने की एक बेसिक प्रिंसिपल ये है कि किसी ना किसी तरह का बेटरमेंट हर ह्यूमन एक्शन का गोल है। लोग कोई भी प्रोडक्ट और सर्विसेज इसलिए खरीदते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि ऐसे करने से उनकी सिचुएशन बेटर हो जाएगी। साथ ही उन्हें यह भी लगता है कि वो प्रोडक्ट या सर्विस बिल्कुल ना खरीदना या किसी दूसरे से खरीदना उतना बेनिफिशियल नहीं होगा जितना कि आपसे खरीदना उनके लिए बेनिफिशियल होगा। सेल्स में जब आप अपने किसी कस्टमर के सामने सेल का ऑफर रखते हैं तो उसके सामने तीन ऑप्शंस होते हैं। वो आपसे खरीद सकता है, वो किसी दूसरे से खरीद सकता है, या वो उस टाइम खरीदने के मूड में बिल्कुल भी नहीं है। आपका जॉब कस्टमर को समझ के उस पॉइंट तक ले जाना होता है जहां वो आपसे पूरी तरह कन्विंस हो जाए।
उसे ये फील कराएं कि उसे आपके प्रोडक्ट या सर्विस की इतनी जरूरत है कि वो उसे खरीदने का मूड बना ले। इसके साथ ही आपको ये क्लियर करना होगा कि आपके प्रोडक्ट के बिना कस्टमर की कंडीशन अच्छी नहीं होगी। आपके प्रोडक्ट या सर्विस को पाने के बाद उसकी कंडीशन बेटर हो जाएगी। आप इस बात को दिमाग में रख लें कि इससे उसकी यूटिलिटी या प्रॉफिट में सिर्फ स्मॉल इंक्रीज नहीं होना चाहिए। कस्टमर के काम और उसकी लाइफ में इतना ज्यादा इंप्रूवमेंट होना चाहिए कि वो पेशेंस या रैशनल बन जाए। जब इंसान के पास पैसा होता है तो वो सोसाइटी में फ्रीडम फील करता है और उसके पास कई सारे ऑप्शंस होते हैं। वो लाइफ में कई चीजें एक साथ कर सकता है या सेपरेटली कर सकता है। यही कारण है कि उनके पास बहुत सी चीजें खरीदने का ऑप्शन भी होता है। इसलिए अगर आप उन्हें यह फील कराते हैं कि वे अपने पैसे को जहां इन्वेस्ट कर रहे हैं वो बिल्कुल सही जगह है, या आप उन्हें जो भी सर्विस या प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं उनके लिए बहुत यूजफुल है, तो वो आपके प्रोडक्ट या सर्विस को जरूर खरीद लेगा। अच्छे सेल्स पर्सन की सबसे बड़ी खासियत होती है कि वो अपने कस्टमर की नीड्स को अच्छे से पहचानते हैं। इसलिए आपको सेल्स फील्ड में सक्सेस हासिल करने के लिए खुद में ये क्वालिटी डेवलप करनी होगी। Professional selling need for analysis से शुरू होती है। इनफैक्ट आप तब तक सेलिंग पोजीशन में नहीं होते जब तक कि आप इनफ क्वेश्चंस ना पूछ लें और आंसर्स को केयरफुली ना सुन लें। इससे आप अपने कस्टमर की उस सबसे डीपेस्ट नीड को समझने के काबिल बनते हैं जो आपका प्रोडक्ट या सर्विस उसे सेटिस्फाई कर सकती है। एक बार जब आप अपने कस्टमर की इंपॉर्टेंट नीड्स और विशेष को समझ लेते हैं तो उसके बाद आपको अपने प्रेजेंटेशन को उसके सामने जबरदस्त तरीके से शोकेस करने में हेल्प मिलती है। फिर आपसे खरीदने पर उसकी रिक्वायरमेंट कंप्लीटली सेटिस्फाई हो जाएगी। आप जो भी प्रोडक्ट और सर्विसेज सेल करने चाहते हैं तो उसके बारे में आपको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, यानी आपका प्रोडक्ट क्या है, उसे कैसे बनाया गया है और उसके डिजाइन और प्रोडक्शन में कौन कौन से फीचर्स हैं। जब आप किसी कस्टमर के साथ होते हैं तो ज्यादातर इन्हीं चीजों पर बातें होती हैं, बट कस्टमर को इस बात की जरा भी परवाह नहीं होती कि प्रोडक्ट क्या है। उसे तो सिर्फ इस बात की परवाह होती है कि आपका प्रोडक्ट उसके लिए क्या करेगा। इसके लिए आप एक पाइपलाइन को इमेजिन करें, यानी एक तरफ से आपका प्रोडक्ट जाता है और दूसरी तरफ कस्टमर बकेट लगाकर बैठा है। इसलिए ये चीज आपको क्लियर होनी चाहिए कि आप जो भी सेल कर रहे हैं उसे खरीदने के बाद कस्टमर की बकेट में क्या पहुंचेगा। एंड लास्टली, आपको अपने कस्टमर को ये रियलाइज कराना चाहिए कि आपका प्रोडक्ट या सर्विस जब वो अपनी लाइफ में इंक्लूड करेगा तो उसको उससे ज्यादा एप्रिसिएशन और रिकॉग्निशन मिलेगी, उसकी पावर, इन्फ्लुएंस और पॉपुलैरिटी बढ़ेगी। अगर आप उसे ये रियलाइज करा देते हैं तो वो आपके प्रोडक्ट या सर्विस को उसकी कॉस्ट के बारे में सोचे बिना खरीद लेगा। तो आइए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर।
क्वेश्चन करने वाले के हाथ में कंट्रोल भी होता है। आज सभी लोग खरीदना चाहते हैं, लेकिन वे ये रियलाइज नहीं करना चाहते कि उन्हें सेल क्या किया जा रहा है। जिस टाइम कोई कस्टमर ये रियलाइज करता है कि उस पर खरीदारी के डिसीजन लेने के लिए प्रेशर डाला जा रहा है, तो वो अपने दिमाग को क्लोज कर लेता है और वो आपके प्रोडक्ट या सर्विस में इंटरेस्ट लेना बंद कर देता है। अगर आप सेल्स पर्सन हैं तो आपको ये समझ लेना है कि जो क्वेश्चन करता है कंट्रोल भी उसी के हाथों में होता है। जो इंसान क्वेश्चंस का आंसर दे रहा है उसको कंट्रोल वो इंसान कर रहा है जो क्वेश्चन पूछ रहा है। जब भी आप कोई क्वेश्चन पूछते हैं और जवाब को गौर से सुनते हैं तो आप सेल्स डिसीजन के डायरेक्शन को कंट्रोल कर रहे होते हैं और ये होना भी चाहिए। जब भी आप कस्टमर के किसी क्वेश्चन का आंसर देते हुए बोल रहे होते हैं तो कॉन्वर्सेशन का कंट्रोल कस्टमर के हाथों में पहुंच चुका होता है। अगर कस्टमर आपसे कोई सवाल पूछे तो आप क्विक आंसर ना दें। उसके क्वेश्चन पूछने के बाद एक पॉज लें, उसे ये फील कराएं कि आपने उसके क्वेश्चन को बहुत ही गौर से सुना है। आप उससे ये भी कह सकते हैं कि that's a good question, क्या मैं पहले आपसे कुछ पूछ सकता हूं? इससे उसे ये फील होगा कि आपने उसके क्वेश्चन को रिकॉग्नाइज किया है और साथ ही आप अपना क्वेश्चन पूछकर कंट्रोल को फिर से अपने हाथों में ले लेते हैं। जब आप ऐसा करते हैं तो ये इतना नेचुरल और ऑटोमेटिक हो जाएगा कि कस्टमर को कभी भी ये रियलाइज नहीं होगा कि क्या हुआ। अगर आप अपनी किसी चीज को सेल कर रहे हैं तो आपको इस बात को ध्यान में रखना है कि खुद को राइट पोजीशन में रखें। आज सबसे अच्छे सेल्स पीपल खुद को सेल्स पीपल कम और अपने कस्टमर का कंसल्टेंट और एडवाइजर्स कंसीडर करते हैं। इसलिए एक कंसल्टेंट के रूप में आपका काम यह है कि आप जो भी सेल कर रहे हैं उसकी हेल्प से अपने कस्टमर की समस्याओं को सुलझाने में आप उसकी हेल्प करें। सबसे अच्छे सेल्स कंसल्टेंट अपनी सारी एनर्जी कस्टमर की सबसे जरूरी प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करने में लगाते हैं। फिर वो अपने कस्टमर्स को रियलाइज कराते हैं कि उनका प्रोडक्ट या सर्विस उनकी उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है। एंड वन इंपॉर्टेंट थिंग कि आप ध्यान में रखें कि खुद को सेल्स पर्सन के बजाय एक फ्रेंड की तरह प्रेजेंट करें। अपने कस्टमर के सामने अपनी ऐसी इमेज ना बनने दें कि आप उसके पास सिर्फ अपने प्रोडक्ट या सर्विस को सेल करने गए हैं। एक एडवाइजर के रूप में उसके सामने जाएं। आप उसे ये फील कराएं कि आप उसकी हेल्प करने गए हैं। कस्टमर की नीड को पूरी तरह समझने में टाइम लगाएं। फिर ये समझने में कस्टमर को हेल्प करें कि आपका प्रोडक्ट और सर्विस कैसे और क्यों इन नीड्स को किसी दूसरी चीज से ज्यादा अच्छी तरह से पूरा करेगा। साथ ही अपने कस्टमर से कुछ सीखें और दूसरों को भी उन सीखों से सिखाएं। जब आप किसी फ्रेंड, कंसल्टेंट और मॉनिटर के रूप में सेल्स पोजीशन में जाते हैं तो आप सेल्स पर्सन के रूप में उन स्ट्रेस को रिड्यूस कर लेंगे जो कॉम्पिटिटिव सेल्स में होता है। सेल्स की दुनिया में एक बहुत ही शानदार कहावत है, सेल्स वर्ड से होती है लेकिन खरीदारी साइलेंस में होती है। सेल्स पीपल बहुत फास्ट और बहुत लाउडली बोलते हैं। इसका बिगेस्ट रीजन ये है कि वे बात करने में नर्वस हो जाते हैं। वे साइलेंस के साथ कंफर्टेबल नहीं होते।
उन्हें लगता है कि हर मोमेंट को अपने प्रोडक्ट या सर्विस से रिलेट किसी सेंसिबल कमेंट से भरना होगा और ये चीज आपको कभी नहीं करनी है। जब भी आप अपने कस्टमर को किसी प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में बता रहे हो तो वो फटाफट ना लगे, उसमें साइलेंस हो, पॉजेज हो और अपने कस्टमर को ऐसा फील कराएं कि आप उसे सुन भी रहे हैं। The next important thing की कस्टमर अपनी जॉब को ज्यादा एफिशिएंटली करने या अपनी लाइफ को बेटर बनाने में हेल्प के लिए ऑनेस्ट कंसल्टेंट्स चाहते हैं। इसलिए आप अपने कस्टमर को अपने प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में झूठ बताने की कोशिश ना करें, क्योंकि आपके कस्टमर आपसे आपके प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में सच्चाई सुनना चाहते हैं। वो इस बारे में ऑनेस्ट इंफॉर्मेशन चाहते हैं। आप जो प्रोडक्ट या सर्विस सेल करते हैं उसके बारे में आप अपने कस्टमर से ये जरूर पता लगाएं कि उन्होंने आपसे वो प्रोडक्ट या सर्विस क्यों खरीदा था। अगर आप अपने पुराने कस्टमर से पूछते हैं तो उनमें से ज्यादातर आपको एक ही रीजन देंगे जिसकी वजह से उन्हें आपका प्रोडक्ट या सर्विस पसंद आई, यानी उनका आपसे चीजें खरीदने का कोई रीजन नहीं होता और वो जो भी रीजन बताएं उसे आप नोट डाउन कर लें। और जब भी आप अपने न्यू कस्टमर से मिलें तो उन्हें ये चीज जरूर बताएं कि आपके ज्यादातर बेस्ट कस्टमर्स कहते हैं कि वे हमसे जो खरीदते हैं उसका रीजन ये है। उसी रीजन को हॉट बटन कहते हैं। क्या आपको भी लगता है कि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है? जी हाँ, ऐसा करने से आपका कस्टमर आपके इंपॉर्टेंस को समझेगा और शायद वो भी उसी रीजन की वजह से आपसे वो प्रोडक्ट या सर्विस खरीद ले। इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर। हॉट बटन को पहचानना सीखें। अब आइए अपने इस चैप्टर में ये जानते हैं कि आपको अपने कस्टमर के हॉट बटन को कैसे पहचानना है, क्योंकि हर कस्टमर के पास किसी चीज को खरीदने के लिए एक बहुत बड़ा रीजन होता है जो आपके लिए हॉट बटन का काम करता है। अब आइए एक रियल एस्टेट एजेंट की स्टोरी से इसे समझने की कोशिश करते हैं। वो एक कपल को घर दिखाने ले गया। वो जिस घर को उस कपल को दिखा रहा था उसकी कंडीशन बहुत अच्छी नहीं थी, बट जैसे ही वो उस घर के सामने रुकता है तो कपल में से वाइफ ने उस मकान की ओर देखा और ब्लैक कोर्टयार्ड में उसे एक ब्यूटीफुल फ्लावरिंग चेरी ट्री दिख जाता है। वो चेरी ट्री को लेकर बहुत फैसिनेटेड है। इतना देखते ही वो खुश हो जाती है और वो अपने हस्बैंड से कहती है कि देखो, फूलों वाला चेरी ट्री कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। जब मैं छोटी थी तो मेरे घर के बैक कोर्टयार्ड में भी फूलों वाला एक चेरी ट्री था। मैं हमेशा से एक ऐसे घर की सर्च कर रही थी जिसमें चेरी ट्री हो। वे सब जिस गाड़ी से मकान को देखने गए थे उससे बाहर निकलते हैं और मकान के अंदर आ जाते हैं। उस रियल एस्टेट एजेंट ने लेडी की उस बात को अपने दिमाग में नोट कर लिया था। कपल में से हस्बैंड उस मकान को क्रिटिकल वे में देख रहा था। वो सबसे पहले जो बोलता है वो था कि इस घर की कंडीशन अच्छी नहीं है, इसमें बहुत काम करवाना पड़ेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें इस घर में दोबारा कारपेट लगाना पड़ेगा हालांकि वो रियल एस्टेट एजेंट उसकी बात को नकारता या काटता नहीं, बोलता है कि you are absolutely right, but अगर आप यहां से देखें तो आप डाइनिंग रूम के पास से आप एक ब्यूटीफुल फ्लावरिंग चेरी ट्री को देख सकते हैं। यहां से वो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। वाइफ तुरंत पीछे विंडो से फूलों वाले चेरी ट्री को देखने लगती है। उसके फेस पर एक स्माइल आ जाती है। वो रियल एस्टेट एजेंट इस बात से बहुत अच्छी तरह अवेयर था कि मकान खरीदने के डिसीजन में वाइफ का मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल होता है, इसलिए उसने वाइफ को पूरी तरह से टारगेट कर लिया था। फिर जब वे लोग किचन में जाते हैं तो हस्बैंड किचन में भी कमी निकालता है। वो कहता है कि किचन थोड़ा छोटा है और नल की फिटिंग भी ओल्ड स्टाइल की है। फिर से वो रियल एस्टेट एजेंट कहता है कि जी हाँ, you are absolutely right, but अगर जब आप किचन में खाना बना रहे होंगे तो आप विंडो से बाहर देखेंगे तो आपको बैक कोर्टयार्ड में वो फ्लावरिंग चेरी ट्री दिखाई देगा। देखिए यहां से वो कितना ब्यूटीफुल दिखाई दे रहा है। इसके बाद जब वे लोग मकान के ऊपर की मंजिल पर जाते हैं जिसमें बेडरूम बने होते हैं, तो हस्बैंड उन्हें देखकर फिर से कमी निकालते हुए बोलता है कि ये बेडरूम बहुत छोटे हैं और वॉलपेपर तो बिल्कुल खराब दिख रहे हैं, इन्हें चेंज करवाना पड़ेगा और फिर से पेंटिंग भी करानी पड़ेगी। रियल एस्टेट एजेंट कहता है जी हाँ, you are absolutely right, but अगर आप ध्यान से देखें तो मास्टर बेडरूम से आपको फ्लावरिंग चेरी ट्री दिखाई देगा। वाह, यहां से तो वो और भी ब्यूटीफुल दिख रहा है। पूरा घर घूमने के बाद वाइफ फूलों वाले चेरी ट्री के बारे में इतनी एक्साइटेड थी कि उसे किसी दूसरी चीज में कोई कमी ही नहीं दिख रही थी। फाइनली वो उस घर को खरीदने का डिसीजन ले लेती है। वे मकान खरीद लेते हैं क्योंकि सेल्समैन ने उनका हॉट बटन पहचान लिया था और उनका वो hot button flowering cherry tree यानी फूलों वाला चेरी ट्री था। इस कहानी को इस बुक में शामिल करने का मेन पर्पस यही है कि आप जो भी प्रोडक्ट या सर्विस सेल करते हैं उसमें एक फूलों वाला चेरी ट्री होता है, यानी एक हॉट बटन होता है। आप जो भी प्रोडक्ट या सर्विस सेल करते हैं उसमें आपके कस्टमर को कोई ना कोई हॉट बटन दिख जाता है जिसको वो एंजॉय करना चाहता है। अगर आप उस हॉट बटन को पकड़ लेते हैं तो आप सेल करने में सक्सेस हो जाएंगे। इसलिए उससे क्वेश्चन पूछकर और उसे केयरफुली सुनकर इस बात का पता लगाएं कि वो कौन सा बेनिफिट है। फिर कस्टमर को अश्योर करें कि अगर वो आपसे खरीदता है तो उसे वो बेनिफिट जरूर मिलेगा। और जब भी आप उसे कुछ सेल कर रहे हो तो आप एक सेल्समैन की तरह ना लगें, आप एक कंसल्टेंट की तरह दिखें जो उसे उस बेनिफिट तक पहुंचाने में उसकी हेल्प कर रहा हो। जैसा कि हम पहले ही बात कर चुके हैं कि अपने कस्टमर के साथ हर मीटिंग में खुद को फ्रेंड, कंसल्टेंट और मेंटर के रोल में मिलें। उसे कोई भी चीज सेल करने के बजाय उसकी हेल्प करने और सिखाने पर फोकस करें। जैसा कि फ्लोरा एडवर्ड्स का कहना है कि जब हम दूसरों की हेल्प करते हैं तो हम खुद की हेल्प करते हैं, क्योंकि हम जो भी चीज देते हैं वो सर्कल को पूरा करके हमारी ओर रिटर्न आती है। तो आइए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर। मेरे साथ यूं ही बने रहें और सुनते रहें the psychology of selling की ऑडियो बुक समरी।
स्मॉल फिशेस को नहीं, व्हेल को कैच करने की कोशिश करें। कुछ मामलों में एक कस्टमर दूसरे कस्टमर से हंड्रेड टाइम्स ज्यादा वैल्यूएबल हो सकता है। सेल्स की फील्ड में बेसिक रूल है कि स्मॉल फिशेस को नहीं, हमेशा व्हेल को पकड़ने की कोशिश करें। इस बात को दिमाग में रख लें कि अगर आप स्मॉल फिशेस को पकड़ते हैं तो आपके पास फुल बकेट स्मॉल फिशेस होंगी, यानी आपको लगेगा कि आपके पास बहुत सारी फिशेस हैं। बट अगर आप एक व्हेल को पकड़ते हैं तो वो एक पूरा जहाज डुबाने की ताकत रखती है। जी हाँ, एक मछली आपके लिए काफी होगी। इसलिए आपको चाहिए कि आप अपनी सारी एनर्जी सबसे बड़े पोटेंशियल कस्टमर को पकड़ने पर फोकस करें। आपको ये समझ डेवलप करनी चाहिए कि कौन सा कस्टमर या कंपनी आपका प्रोडक्ट या सर्विस बड़ी तादाद में खरीद सकते हैं, वे कहां हैं और आप उन तक कैसे पहुंच सकते हैं। तो आइए अपने इस चैप्टर में डेप्थ मार्केट एनालिसिस करें। इसके लिए सबसे अच्छा यह है कि आप सबसे बड़े और सबसे अच्छी सेल्स को पहचानने के लिए अपनी क्रिएटिविटी का यूज करें। उसके लिए आपको खुद से कुछ क्वेश्चंस करने होंगे। आप इन क्वेश्चंस को नोट डाउन भी कर सकते हैं। पहले इन क्वेश्चंस को खुद से पूछें और फिर बारी बारी से इनका एनालिसिस करें। तो आइए बारी बारी से, मतलब वन बाय वन क्वेश्चंस पर बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, आपका कस्टमर एग्जैक्टली कौन है? इस क्वेश्चन का आंसर पाने के लिए आप उन सभी क्वालिटीज और स्पेशलिटी की लिस्ट बनाएं जो आपके आइडियल कस्टमर में होनी चाहिए। उनकी age, education, occupation, income level, experience, attitude और नीड की एक लिस्ट बनाएं। आप अपने आइडियल कस्टमर को आइडेंटिफाई करने में जितने ज्यादा क्लियर होते हैं, आपको उस कस्टमर से बात करने में उतनी ही ज्यादा आसानी होती है। फिर दूसरा क्वेश्चन है, प्रेजेंट में आपके प्रोडक्ट या सर्विस को कौन खरीदता है? इसके लिए आप अस्सी बीस का प्रिंसिपल यूज करें। बीस परसेंट कस्टमर कौन से हैं जो आपके अस्सी परसेंट बिजनेस के मेन रीजन है, उनमें क्या बातें कॉमन है। आप उन्हीं बेस्ट कस्टमर्स जैसे और ज्यादा कस्टमर्स पा सकते हैं जिनको आप सर्व करते हैं। इसलिए हर के पीछे भागने से अच्छा है कि टारगेट कस्टमर्स के पीछे भागें। अगला सवाल है, आपके फ्यूचर कस्टमर्स कौन होंगे? मार्केट कॉन्स्टेंटली चेंज हो रहे हैं, इसलिए टाइम के हिसाब से आपको भी चेंज होना होगा। आपको पांच साल आगे के बारे में सोचना होगा, उसके बारे में प्लानिंग करनी होगी। करंट ट्रेंड्स के बेस पर उस समय कौन आपका बेस्ट कस्टमर बन सकता है, आप उनके बारे में पता लगाएं और फिर उस हिसाब से प्लानिंग करें। अगला सवाल है जिसके बारे में आपको एनालिसिस करना है, आपके बिजनेस और आपके मार्केट में कौन सा ट्रेंड काम करता है। आपको उन चेंजेस के बारे में पता लगाना है जिनकी वजह से आपको अपने सेल करने के तरीके को चेंज करने के लिए मजबूर होना पड़ सकता है।
आप मार्केट में किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, आपके कस्टमर किस तरह से चेंज हो रहे हैं, इन सब चीजों का आपको पता लगाना है। फिर अगला सवाल है, आपके प्रोडक्ट और सर्विस के लिए न्यू मार्केट्स कौन-कौन से हो सकते हैं। इसके लिए आपको पता लगाना है कि आपका कस्टमर क्यों खरीदता है, आपके प्रोडक्ट या सर्विस को खरीदने में उसे कौन से बेनिफिट होंगे, आपके हॉट बटन कौन से हैं जिनकी वजह से आपके कस्टमर आपसे खरीदी करते हैं, आपके कस्टमर आपसे खरीदारी करते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, आपका कॉम्पिटिटर कौन है, यानी आपके बड़े और छोटे कॉम्पिटिटर कौन हैं, आपके पोटेंशियल कस्टमर आपके कॉम्पिटिटर से खरीदने में कौन से बेनिफिट देखते हैं जो आप उन्हें नहीं दे पा रहे हैं। जब कंपनीज खुद को अपने कॉम्पिटिटर्स के खिलाफ प्रॉपर तरीके से रेडी होती हैं तो उनकी सेल्स अक्सर हंड्रेड टाइम्स बढ़ जाती है। जिस तरह से एप्पल वर्सेस माइक्रोसॉफ्ट का मामला सामने आया था, एप्पल कंप्यूटर छोटे पर्सनल या बिजनेस कंप्यूटर के मार्केट को तोड़ने वाली फर्स्ट कंपनी थी। वो एक कंज्यूमर फ्रेंडली पर्सनल कंप्यूटर के साथ मार्केट में एंटर हुई थी और उसने तुरंत मार्केट में अपनी पकड़ मजबूत कर ली। उसने मार्केट में आते ही लाखों एप्पल वन और एप्पल टू सेल कर दिए। फिर माइक्रोसॉफ्ट की एप्पल के बाद मार्केट में एंट्री होती है। उसने ये डिसाइड कर लिया था कि ये एप्पल के सेल्स वॉल्यूम को पकड़कर उसे पीछे कर देगी। बट माइक्रोसॉफ्ट ने कंप्यूटर बनाने के बजाय सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम पर फोकस किया और उसने दूसरे सॉफ्टवेयर डेवलपर्स को कंसिस्टेंट प्रोग्रामिंग करने के लिए एनकरेज किया। दोनों कंपनीज की स्ट्रेटजीज बिल्कुल डिफरेंट थी। एप्पल अपने सभी ऑपरेटिंग कोड और हार्डवेयर पर कब्जा बनाए रखने पर आमदा थी, जिससे ये ज्यादा प्राइस वसूल कर सकें और ज्यादा ऊंचा प्रॉफिट कमा सकें। अपनी स्टोर पर एप्पल सेल्स पर उनचास परसेंट नेट प्रॉफिट कमा रही थी, जो एक अनबिलीवेबल अमाउंट था। तो ठीक इसी तरह आपको अपने से पूछकर उन पर एनालिसिस करना है। फिर कोई ऐसा प्रोडक्ट बनाए जो किसी तरह से खास हो, ये प्रोडक्ट ऐसे बेनिफिट देता हो जो कहीं और दूसरी जगह अवेलेबल ना हो और कस्टमर उसके लिए पे करने के लिए रेडी हो। अगर आपका प्रोडक्ट किसी दूसरे के प्रोडक्ट से मैच करता है तो आप अपने प्रोडक्ट को तभी ज्यादा सेल कर सकते हैं जब आप ज्यादा टाइम तक हार्डवर्क करें, ज्यादा पोटेंशियल कस्टमर से मिलें। बट सेल्स की फील्ड में तब तक कोई लॉन्ग टर्म फ्यूचर नहीं हो सकता जब तक कि आपका प्रोडक्ट किसी भी तरह से यूनिक ना हो। आप पैसे तो कमा सकते हैं बट ज्यादा दिन तक मार्केट में टिक नहीं सकते। तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर। माउथ पब्लिसिटी के इंपॉर्टेंस को समझें। आपका प्रोडक्ट ऐसा होना चाहिए कि जो उसका यूज करे वो उसके बारे में बात करे। हमारी सोसाइटी में वर्ड ऑफ माउथ एडवर्टाइजिंग का सबसे पावरफुल मीडियम होता है। पचासी परसेंट सेल्स सिर्फ तभी होती है जब कोई आपके प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में दूसरों को बताता है। बाकी की एडवर्टाइजिंग इस कोशिश में की जाती है कि लोगों को प्रोडक्ट या सर्विस को ट्राई करने के लिए मोटिवेट किया जाए, बट सारा गेम वर्ड ऑफ माउथ का ही है, यानी माउथ पब्लिसिटी का। इसे आप अच्छे से फिल्म इंडस्ट्री की एडवर्टाइजिंग की मेथड से समझ सकते हैं।
जिस वीक फिल्म रिलीज होती है उसी वीक डिफरेंट स्टूडियोज अपने एडवर्टाइजिंग बजट का अस्सी परसेंट या इससे ज्यादा बजट एडवर्टाइजिंग पर खर्च करते हैं। उनका टारगेट ज्यादा से ज्यादा लोगों को अपनी फिल्म देखने के लिए बुलाना होता है, जिससे वो उस फिल्म की माउथ पब्लिसिटी कर सकें या ऐसा करने के लिए उन्हें मोटिवेट किया जा सके, क्योंकि ज्यादातर फिल्में माउथ पब्लिसिटी से ही चलती हैं। जैसे दो हज़ार चार में मेल गिब्सन की film the Passion of Christ और माइकल मूर की फ़ारेनहाइट नाइन इलेवन ने माउथ पब्लिसिटी का एडवर्टाइजमेंट क्रिएट किया। इन दोनों फिल्म्स की सक्सेस का मेन रीजन माउथ पब्लिसिटी था। इससे इन फिल्म्स के प्रोड्यूसर्स ने काफी पैसे बनाए। आप खुद याद करें कि लास्ट टाइम आपने कब किसी येलो पेज में देखकर किसी रेस्टोरेंट में जाने का डिसीजन लिया, या फिर किसी के बताने पर आप किसी रेस्टोरेंट में खाने के लिए गए थे। अगर आप इस बात पर गौर करेंगे तो आप ज्यादातर किसी के बताने पर ही किसी रेस्टोरेंट में खाने गए होंगे। ऐसे ही हम बहुत सी चीजों को भी दूसरों के बताने पर ही खरीदते हैं। आगे राइटर ट्रेसी आपको एडवाइस देते हैं कि आप अपने ब्रेनस्टॉर्मिंग की रेगुलर प्रैक्टिस करें, अपनी क्रिएटिविटी को इंस्पायर करने के लिए नई अपॉर्चुनिटीज के प्रति अलर्ट रहें। सेल्स करियर में आपकी सक्सेस को फास्ट करने के लिए मोस्ट पावरफुल वेज में से एक है ट्वेंटी आइडियाज मेथड। जब आप इस मेथड को रेगुलरली यूज करना स्टार्ट करते हैं तो इससे आपको कुछ नए आइडियाज आते हैं, जिसकी हेल्प से आप आने वाले मंथ्स में अपनी इनकम को डबल कर सकते हैं या कभी-कभी इससे ज्यादा भी कर सकते हैं, क्योंकि तब आप ये जान लेते हैं कि कैसे करना चाहिए। इसके लिए आप एक पेपर लें और उसके टॉप पर अपना सबसे बड़ा टारगेट लिखें या फिर अपनी सबसे मुश्किल प्रॉब्लम को एक क्वेश्चन के फॉर्म में लिख लें। फॉर एग्जाम्पल, मैं नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ्स में अपनी इनकम डबल कैसे कर सकता हूं? आप इसे और भी ज्यादा प्रिसाइसली और क्लियरली लिख सकते हैं, जैसे मैं अपनी इनकम नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ में फिफ्टी थाउजेंड पर ईयर से one lakh dollar per year कैसे कर सकता हूं? आपका क्वेश्चन जितना स्पेसिफिक और क्लियर होगा, आपके दिमाग के लिए उसके बहुत सारे जवाब ढूंढ निकालने के लिए उतनी ही आसानी होगी। इसके लिए आप ब्रेनस्टॉर्मिंग मेथड का भी यूज कर सकते हैं। अगर आप अपने उस क्वेश्चंस को लिखें, जब आप उस क्वेश्चन को लिख लेते हैं तो आप कम से कम इसके लिए ट्वेंटी आंसर्स लिखें। आप बीस से ज्यादा भी लिख सकते हैं, बट बीस की संख्या में एक मैजिकल इफेक्ट होता है। अक्सर ट्वेंटिएथ आंसर ही वो रेवोल्यूशनरी आइडिया होता है जो आपके पास्ट करियर को पूरी तरह से चेंज कर देता है। जब एक बार आप ट्वेंटी आंसर्स लिख लेते हैं तो आंसर्स की अपनी लिस्ट को देखकर कम से कम एक आइडिया को चुनें जिस पर आप तुरंत काम करना स्टार्ट कर सकें। यानी आपको अगले पल ही इस पर काम करना स्टार्ट कर देना है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जरा भी देरी ना करें।
अर्ल नाइटिंगेल ने कहा था कि आज तक इस आइडिया मेथड को इस्तेमाल करके जितने ज्यादा लोग दौलतमंद बने हैं, उतने किसी दूसरी मेथड का इस्तेमाल करके नहीं बने हैं। ये आपको अपने काम को क्रिएटिवली करने के लिए मोटिवेट करती है। वो आगे बताते हैं कि उनके खुद के और उनके हजारों स्टूडेंट्स के एक्सपीरियंस में ट्वेंटी आइडियाज की ये प्रैक्टिस लाइफ चेंजिंग रही है। जब एक बार आप इसका यूज करना स्टार्ट कर देते हैं तो आप इसका यूज अपने सामने वाली हर प्रॉब्लम या गोल पर करने लगेंगे। आप इसका यूज करके आप इसका यूज आप इसका यूज किसी भी प्रोजेक्ट की आउटलाइन तैयार करने के लिए भी कर सकते हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो प्रोजेक्ट छोटा है या बड़ा। आप इसका यूज मकान या करियर बनाने के लिए भी कर सकते हैं। इससे आपको जो भी रिजल्ट मिलेंगे वे बहुत ही अमेजिंग होंगे। अब आइए इसी से रिलेटेड मार्शल मैकलुहान की थॉट को भी जान लेते हैं। वो कहते हैं कि एक मिलियन डॉलर बनाने के लिए आपको तो बस एक ऐसे आइडिया की जरूरत होती है जो टेन परसेंट नया हो। इसके लिए the theory of relativity की खोज या किसी बड़े साइंटिफिक रेवोल्यूशनरी डिस्कवरी की जरूरत नहीं है। यानी ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। इस पर प्रैक्टिस करके इससे कोई भी बेनिफिट ले सकता है। जी हाँ, कोई भी। इसके लिए तो बस इतनी जरूरत होती है कि आप जिस फील्ड में काम कर रहे हैं उसमें थोड़ा सा इंप्रूवमेंट कर लें। यानी अगर आप अपने काम को पूरी शिद्दत से कर रहे हैं तो आप ऐसे आइडिया आसानी से ईजाद कर सकते हैं जो रेवोल्यूशनरी रिजल्ट ला सकें, जो आपको कॉम्पिटिटिव एडवांटेज दिलाए। एक स्मॉल कॉम्पिटिटिव एडवांटेज आपको बाकी हर इंसान से अलग करने और सक्सेस तक पहुंचाने के लिए एक स्मूथ फास्टर पाथ पर पहुंचाने के लिए काफी होता है। तो फिर देर किस बात की है, इस आइडिया मेथड की प्रैक्टिस स्टार्ट कर दें। इसी के साथ हम बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर। प्रोडक्ट नहीं, अपॉइंटमेंट सेल करें। थियोडोर रूजवेल्ट ने कहा था कि ओवरऑल लाइफ आपको जो बेस्ट रिवॉर्ड देती है वो किसी अच्छे काम में हार्ड वर्क करने की अपॉर्चुनिटी है। राइटर ट्रेसी आगे लिखते हैं कि प्रोडक्ट नहीं, अपॉइंटमेंट सेल करें। यानी कभी भी फोन पर अपने प्रोडक्ट या प्राइसिंग के बारे में बात ना करें जब तक कि आप कस्टमर से मिलते नहीं। तब तक आप किसी प्रोडक्ट या सर्विस की सेल नहीं कर सकते। Newcomer sales people appointment पाने के चक्कर में अक्सर पहले दो सेंटेंस में ही अपने प्रोडक्ट के बारे में एक्सप्लेन कर देते हैं। अगर आप भी ऐसा करते हैं तो आप अपनी सेल्स को पहले ही मार देते हैं, क्योंकि उस टाइम आपके कस्टमर के पास आपके प्रपोजल पर सीरियसली कंसीडर करने के लिए इनफ इंफॉर्मेशन नहीं होती। इसलिए ज्यादातर सेल्स पर्सन अपॉइंटमेंट पाने के बजाय अपने कस्टमर से जवाब पाते हैं कि I am not interested या फिर हम इस टाइम इसे नहीं खरीद सकते, और इतना कहकर वो उनका फोन काट देते हैं।
जब कोई सेल्स पर्सन किसी कस्टमर से पहली बार मिलता है तो अक्सर तुरंत ही अपने प्रोडक्ट के बारे में बताने लगता है। हालांकि उसका कस्टमर उसकी बातें सुनने के बजाय फोन पर किसी दूसरे से बात कर रहा होता है, या फिर वो पेमेंट कर रहा होता है, या फिर कोई दूसरी चीज कर रहा होता है। मतलब उन्हें अपने प्रोडक्ट के बारे में बताने की इतनी जल्दी होती है कि वो ये भी नहीं देखते कि कस्टमर अभी बिजी है। इसलिए आप अपने प्रोडक्ट के बारे में बताने के बजाय उससे अपॉइंटमेंट लेने के बारे में बात करें। जब वो अपॉइंटमेंट देता है तो आपको अपनी चीज सेल करने का सिग्नल दे देता है। बस आपको उससे कन्विंस करने की जरूरत होती है। जब आपको किसी कस्टमर का अपॉइंटमेंट मिल जाता है और आप उससे पहली बार मिलने जाते हैं तो आपको अपने स्टार्टिंग सेंटेंसेस को दमदार बनाना चाहिए। आपको अपने सेंटेंसेस को दमदार बनाने के लिए मार्केटिंग गुरु डैन कैनेडी की पावरफुल टेक्निक को आजमाना चाहिए। वो कहते हैं कि जब आप अपने कस्टमर या प्रोस्पेक्ट को अपने प्रोडक्ट के बारे में कुछ शुरुआती सेंटेंस बताएं तो उसका रिएक्शन हमेशा ये होना चाहिए, रियली, बट ऐसा कैसे हो सकता है? फॉर एग्जाम्पल, जब आप अपने किसी कस्टमर से पहली बार मिलते हैं और आप उससे ये कहते हैं कि मैं आपको एक ऐसा ग्लास दिखाना चाहता हूं जो कभी टूटता नहीं, तो ये नेचुरल है कि आपके कस्टमर का रिएक्शन रियली, बट ऐसा कैसे हो सकता है होगा। अगर वो ऐसा कहता है तो वो आपकी बातों में आ चुका होता है। बस आपको वो ग्लास उसे सेल करने भर की देरी होती है। एक और इंपॉर्टेंट बात, जब आप फर्स्ट टाइम अपने किसी कस्टमर से मिलते हैं तो आपका टाइम लिमिटेड होता है। इसलिए अपने कस्टमर का पूरा अटेंशन लेने के लिए मीटिंग की शुरुआत में ही आपके पास बस तीस सेकंड का टाइम होता है। इन पहले के तीस सेकंड में ही आपका कस्टमर ये डिसाइड कर लेता है कि वो आपकी बात सुनने वाला है या नहीं। अगर आप इस स्टार्टिंग के तीस सेकंड में इधर उधर की बात करते हैं या फिर अपने आप मेन पॉइंट से भटक जाते हैं या फिर आप अपने मेन पॉइंट से भटक जाते हैं तो आपका कस्टमर इंपेशेंट और रेस्टलेस हो जाएगा और वो तीस सेकंड में ही डिसीजन ले लेगा कि उसे आपका प्रोडक्ट या सर्विस में कोई इंटरेस्ट नहीं है और आपके लिए फिर उसे अपनी बात में फंसाना एक मुश्किल काम की तरह हो जाएगा। बट आपको ये ध्यान रखना है कि उसके मुंह से ये सेंटेंस ना निकले। एक्सपर्ट का मानना है कि आपके मुंह से निकलने वाले पंद्रह से पच्चीस वर्ड्स आपके आगे की बातचीत को फिक्स करते हैं। आपको इन शब्दों को केयरफुली सेलेक्ट करना चाहिए और उनकी रेगुलरली रिहर्सल भी करनी चाहिए। जी हाँ, अगर आप इन वर्ड्स की रिहर्सल करते हैं तो कस्टमर से बात करते हुए आपकी बात में एक फ्लो और कॉन्फिडेंस होगा। अपनी किसी भी मीटिंग को किस्मत के भरोसे ना छोड़ें। उन पर आप इतनी बार रिहर्सल करें कि वो आपके मुंह से फ्लुएंटली निकलनी चाहिए। राइटर ट्रेसी आगे बताते हैं कि अपॉइंटमेंट के लिए आप अननोन लोगों को फोन कॉल करें। वो अपना खुद का एक्सपीरियंस बताते हुए लिखते हैं कि जब वो सेल्स ट्रेनिंग सेल करने का काम कर रहे थे तो वो उन लोगों को फोन करके कहते थे कि मैं आपके सेल्स पीपल को ट्रेनिंग देने के बारे में आपसे बात करना चाहूंगा। तब सामने वाले के रिएक्शंस इस तरह से आते थे, we can not afford it, हमारे पास अपने सेल्स पीपल को ट्रेनिंग देने के लिए टाइम नहीं है, हम लोग खुद ही सेल्स ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाते हैं।
हम लोगों को किसी भी ट्रेनिंग की जरूरत नहीं है, वैसे ही सेल्स कम हो रही है, ऊपर से हम ट्रेनिंग का खर्चा नहीं उठा सकते, बिजनेस का बहुत बुरा हाल है, हमारे पास ट्रेनिंग के लिए एक्स्ट्रा बजट नहीं है। मतलब ऐसे ही आंसर्स उन्हें सामने वाले से मिलते थे। तब ट्रेसी को एहसास होता है कि उन्होंने एक बहुत बड़ी मिस्टेक की है, उन्हें स्टार्टिंग में ही ट्रेनिंग के बारे में नहीं बताना चाहिए। फिर उन्होंने अपने सेंटेंस को चेंज किया। उन्होंने फोन कॉल पर यह सवाल पूछना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद वो पहला सवाल इस तरह से करते थे कि आपके ऑर्गेनाइजेशन में सेल्स ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? तब रिसेप्शनिस्ट का जवाब आता था कि मिस्टर मेहरा या ए बी सी या फिर हमारे सेल्स मैनेजर। तब वो उससे आगे कहते थे कि क्या मैं मिस्टर ए बी सी या आपके सेल्स मैनेजर से बात कर सकता हूं प्लीज? फिर वो उनका नंबर मिला देती थी और जैसे ही वो उससे कनेक्ट होते थे उससे बोलते थे कि my name is Brian Tracy, मैं इंस्टीट्यूट फॉर एग्जीक्यूटिव डेवलपमेंट से बोल रहा हूं। आप बस ये बताएं कि क्या आप एक ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड में इंटरेस्टेड हैं जो नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ्स में आपकी सेल्स को ट्वेंटी से थर्टी परसेंट तक इंक्रीज कर सके। उधर से पॉजिटिव रिस्पॉन्स आता था और ट्रेसी उसके हॉट बटन को पहचान लेते थे और फिर वो अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहते थे कि मिस्टर ए बी सी, हमने आपकी सेल्स को अगले कुछ महीनों में ट्वेंटी से थर्टी परसेंट ही नहीं, यहां तक कि फिफ्टी परसेंट तक भी बढ़ाने के लिए एक मेथड रेडी कर रखा है। सामने वाले का रिएक्शन इस तरह से आता था, रियली? बट ऐसा कैसे हो सकता है? बस आपको भी अपने कस्टमर से यही रिएक्शन लेना है, फिर आपको पेमेंट मिल जाएगा और फिर आपको आगे अपनी चीज सेल करने में और आसानी होगी। तो आइए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर। मेरे साथ यूं ही बने रहें और सुनते रहें the psychology of selling की ऑडियो बुक समरी। फिर आप भी पावरफुल, पॉजिटिव और कॉन्फिडेंट बनते चले जाएंगे। मैक are Douglas कहते हैं कि जब भी किसी इंसान ने अपना बेस्ट किया है, अपना सब कुछ दिया है और उस प्रोसेस में अपनी फैमिली और सोसाइटी की नीड्स को भी फुलफिल किया है, तो उस इंसान ने सक्सेस होने की हैबिट डेवलप कर ली है। जी हाँ, मैक बिल्कुल सही कह रहे हैं। आपको भी इसी तरह से सक्सेस की हैबिट डालनी चाहिए। ट्रेसी आगे लिखते हैं कि आपका प्रोडक्ट या सर्विस हमेशा क्लीन होनी चाहिए और इसे बेस्ट पॉसिबल लाइट में प्रेजेंट करना चाहिए। लोग उस प्रोडक्ट के सजेशन और वर्किंग इफेक्ट से स्ट्रांगली इन्फ्लुएंस्ड होते हैं जो कलरफुल और अट्रैक्टिव होते हैं। कस्टमर पर उन प्रोडक्ट मटेरियल्स का नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है जिस पर दाग और गंदगी होती है। हमेशा ये श्योर कर लें कि आपका सेल्स मटेरियल हर मायने में एक्सीलेंट दिखे। आप इस बात को दिमाग में बिठा लें कि लोग बहुत ही आई कैचिंग होते हैं। वे जो देखते हैं उसका उन ऑप्शंस पर ह्यूज इंपैक्ट पड़ता है जो वे आपके प्रोडक्ट या सर्विसेज और आपकी कंपनी के बारे में बनाते हैं। इसलिए आपको अपनी प्रेजेंटेशन को देने से पहले उस पर अच्छे से प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए। अगर आपका प्रेजेंटेशन एक्यूरेट, वेल ऑर्गेनाइज्ड और एक लॉजिकल प्रोसेस में आगे बढ़ता है तो कस्टमर ये मान लेगा कि आपका प्रोडक्ट, सर्विस और आपकी कंपनी भी उतनी ही एफिशिएंट और ऑर्गेनाइज्ड है। प्रोफेशनल सेल्स प्रेजेंटेशन ड्रामेटिकली चीज की इंपॉर्टेंस को बढ़ा सकती है।
एज वेल एज प्राइस के रेजिस्टेंस को भी रिड्यूस कर सकती है। इसलिए आप ये दिमाग में बिठा लें कि हर चीज इंपॉर्टेंट है, हर कंपोनेंट का पूरा कंट्रोल लें जो आपका कस्टमर देखता है, सुनता है, महसूस करता है और कहता है। इसके लिए उसकी पहले से प्लानिंग बना लें। आप प्रेजेंटेशन देने से पहले खुद को सेल्स के डॉक्टर के रोल में ढाल लें, फिर अच्छे से उसका चेकअप करें जो अपने प्रोफेशन में फुली नॉलेजेबल है, जिसके पास अपने प्रोफेशन का फुल नॉलेज है और जिसके पास एक्सीलेंट प्रोडक्ट और सर्विस है, वो कुछ भी सेल कर सकता है। साथ ही आपको अपने ड्रेस पर भी बहुत ध्यान देना होगा। अपने बिजनेस में मोस्ट सक्सेसफुल और सबसे ज्यादा कॉस्टली ड्रेस को पहने। आप इस तरह से खुद को प्रेजेंट करें जिस तरह से आपका कस्टमर चाहता है। आप किसी ऑफिस में जिससे भी पहले मिलें, चाहे वो रिसेप्शनिस्ट हो या सेक्रेटरी, हर इंसान के साथ पोलाइटली बिहेव करें। हमेशा पॉजिटिव और हैप्पी दिखें। हर सेल्स कॉल से पहले मेंटली रिहर्सल करें। Calm, controlled, optimistic and perfectly stressless visualize करें, क्योंकि आप जिस तरह से खुद को इमेजिन करेंगे वैसे ही आप बनेंगे और उसी कॉन्फिडेंस से आप अपने कस्टमर से मिलेंगे। जब आप किसी कस्टमर से बात कर रहे हो तो आपकी पूरी कोशिश हो कि कोई भी चीज आप दोनों को डिस्ट्रैक्ट ना करे। इसके लिए शोर शराबे या किसी ऐसे इंसान को बीच में ना रखें जो आप दोनों को डिस्ट्रैक्ट करे। अगर जरूरत हो तो अपने कस्टमर को किसी दूसरे प्लेस पर ले जाएं, जिससे आप अपने प्रोडक्ट और सर्विस के बारे में उसका पूरा अटेंशन ले सकें, क्योंकि कभी-कभी एक छोटा सा डिस्ट्रैक्शन भी आपकी पूरी मीटिंग को बर्बाद कर सकता है। जब भी आप अपने किसी कस्टमर के बगल में बैठे हों तो हमेशा उसे अपने लेफ्ट साइड में बिठाएं। इसका रीजन यह है कि जब भी आप अपनी प्रेजेंटेशन के पेजेस टर्न करेंगे तो उसे आपके कस्टमर को देखना इजी होगा। जब आप कस्टमर से प्लेस एक्सचेंज को कहते हैं और वो अग्री हो जाता है तो वो आपके लॉजिकल रिक्वेस्ट पर रिस्पॉन्ड करना शुरू कर देता है। इससे आप उस पॉइंट के ज्यादा करीब पहुंच जाते हैं जहां आप उससे अपनी चीज को सेल करने के लिए पूछ सकते हैं। साथ ही आप अपनी पर्सनैलिटी के बारे में ध्यान दें। जब भी आप चलें तो अपने चिन अप करके चलें और तन कर चलें। आपकी चाल में एक कॉन्फिडेंस होना चाहिए। जब आप अपने कस्टमर से फर्स्ट टाइम मिलें तो कन्विक्शन और कॉन्फिडेंस के साथ उससे हाथ मिलाएं। बस आपको यह ध्यान देना है कि ये आपका फर्स्ट इंप्रेशन होगा जो आपके कस्टमर पर इंप्रेसिव होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात की आप हमेशा बात करते हुए पूरी मीटिंग में पोलाइट लगें, लोगों से अच्छा बिहेव करें। इसका बहुत बड़ा बेनिफिट मिलता है। जब भी आप किसी दूसरे के सेल्फ प्राइड को बढ़ाने के लिए कोई चीज करते हैं तो आपका सेल्फ प्राइड भी उसी लेवल पर बढ़ता चला जाता है। जब आप पोलाइट और रिस्पेक्टफुल होते हैं तो आप खुद को ज्यादा पसंद करते हैं और खुद की ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं। साथ ही इस वजह से दूसरे लोग भी आपको ज्यादा पसंद और आपकी रिस्पेक्ट करेंगे।
आप सेल्स में मोस्ट सजेस्टिव एलिमेंट्स की जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, आप उतने ही ज्यादा पावरफुल, पॉजिटिव और कॉन्फिडेंट बनते चले जाएंगे और आपकी सेल्स उतनी ही ज्यादा बढ़ती चली जाएगी। इसके लिए सबसे आसान तरीका यही है कि अगर आप ज्यादा कुछ नहीं कर सकते तो आप अपनी सक्सेस की मेंटल पिक्चर बनाएं या फिर अपने कस्टमर से बात करते हुए उसे इंप्रेस करने और उसे अपने प्रोडक्ट या सर्विस को सेल करने की एक इमेजिनरी फिल्म बनाएं। ये बहुत ही इफेक्टिव साबित होगा। एक बार किसी मैगजीन में लिखा था कि अपने लक्ष्यों की इमेजिनरी पिक्चर देखकर आप अपने सबकॉन्शियस माइंड से अपने काम को हकीकत में बदलने के डायरेक्शन में काम करा सकते हैं। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर। Be patient. Norman Vincent Peale ने कहा था कि कोई फैक्ट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना कि उसके प्रति हमारा एटीट्यूड। यही हमारे सक्सेस और फेलियर को तय करता है। किसी सेल्स डिस्कशन को शुरू करने से पहले one of the most helpful method में से एक है अप्रोच क्लोज। अगर इसका सक्सेसफुली यूज किया जाए तो ये क्लोज प्रेजेंटेशन के बाद कस्टमर को डिसीजन लेने के लिए मोटिवेट कर सकती है। इसमें आप उसे ये कहने का चांस नहीं देते हैं, देखिए मुझे इस बारे में सोचने का थोड़ा टाइम दें या मुझे किसी से इसके बारे में डिस्कस करने की जरूरत है। इसके बजाय आप उसका इसके बजाय आप उसका डायरेक्ट डिसीजन लेते हैं। आप अप्रोच क्लोजिंग के साथ एक एक्सचेंज ऑफर भी रखते हैं। सबसे पहले आप अपने कस्टमर को ट्रस्ट में लाने के लिए ट्रस्ट में लेने के लिए उससे ये साफ तौर पर कह दें कि मैं आपको कुछ सेल करने की कोशिश नहीं करूंगा, बस आप मेरी बात को गौर से सुनें। जब आप इतना अपने कस्टमर से कह देते हैं तो वो आपकी बात सुनने के लिए अग्री हो जाता है। जब आप अपने कस्टमर की सिचुएशन और रिक्वायरमेंट्स को क्लियरली समझ लें तो इसके बाद अपने प्रोडक्ट को उस वक्त की रिक्वायरमेंट्स के आइडियल सोल्यूशन के रूप में प्रेजेंट कर सकते हैं। फिर अपने प्रेजेंटेशन के अंत में आपके पास साइकोलॉजिकल एडवांटेज होता है। ड्यूरिंग the discussion आपको अपने कस्टमर का ट्रस्ट जीतना है और अपने कस्टमर का ट्रस्ट जीतने के लिए बहुत ही इजी मेथड है। आप ये जितना ज्यादा दिखाते हैं कि आप कस्टमर और उसकी कंडीशन को हकीकत में अच्छे से समझते हैं तो कस्टमर आपको इंफॉर्मेशन देने और आपके सजेशन को एक्सेप्ट करने के लिए ओपन हो जाता है। कभी भी अपने प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में तब तक बताना शुरू ना करें जब तक कि आप एक फ्रेंडली माहौल ना क्रिएट कर लें। अपने कस्टमर को ट्रस्ट में लेने के लिए एक और अच्छा तरीका यह है कि आप उसे क्वेश्चन पूछने के लिए मोटिवेट करें। जब भी वो आपसे बात कर रहा हो तो उसे ध्यान से सुने। आप किसी भी मीटिंग में जाने से पहले दिमाग में ये चीज बिठा लें कि कस्टमर अलर्ट रहते हैं। किसी भी कस्टमर को महंगा सामान बेचने के लिए आपको तीन चार मीटिंग करनी ही पड़ेगी। पहली मीटिंग में ही आप उसे कोई चीज सेल करने की कोशिश ना करें। कभी कभी महंगी प्रोडक्ट या सर्विस की सेल्स प्रोसेस में छह महीनों या इससे ज्यादा टाइम भी लग सकता है।
इसीलिए बी पेशेंट। जब भी आप अपने प्रेजेंटेशन को दे रहे हो तो आप दिमाग में इस बात को रख लें कि हर प्रोडक्ट में बहुत से फीचर्स और बेनिफिट्स होते हैं और सेल्स वर्ल्ड में एक कहावत है कि फीचर्स इंटरेस्ट बढ़ाते हैं बट बेनिफिट्स खरीदने की इच्छा जगाते हैं। इसलिए आपकी प्रेजेंटेशन का मेन पर्पस फीचर्स को समझाना है जो आपके प्रोडक्ट या सर्विस में इंक्लूड हो। साथ ही उन बेनिफिट्स को भी समझाएं जो आपके कस्टमर को उस प्रोडक्ट या सर्विस से मिलने वाली है। आप एक तरह से इसके लिए जासूसी भी कर सकते हैं कि आपके कस्टमर को क्या पसंद है और उसे किस चीज से बेनिफिट लेना है। साथ ही उसके इंटरेस्ट के बारे में भी पता लगाएं। इसीलिए प्रेजेंटेशन से पहले पूरी मीटिंग की एक प्लानिंग करें और सबसे पहले अपने कस्टमर को अट्रैक्टिव बेनिफिट्स को बताएं। पूरे टाइम ट्रायल, क्लोजिंग प्रश्न पूछें। हर फीचर या बेनिफिट को बताने के बाद आप अपने कस्टमर से किसी ना किसी तरह से रिएक्शन लेते रहें। इसके लिए उसे इनकरेज करते रहें। अपने कस्टमर के साथ फ्लेक्सिबल बने रहने की प्रैक्टिस करें। अपने प्रोडक्ट व सर्विस का ओनर बनने और उसका यूज करते टाइम आपका कस्टमर कितना खुश होगा, इसकी मेंटल पिक्चर बनाएं। अपनी प्रेजेंटेशन के हर पार्ट को इस तरह से बनाएं जिससे जब आप फीचर्स और बेनिफिट्स बता रहे हो तो अपने कस्टमर को उसे क्लियरली इमेजिन करने का मौका दें। अपने डिस्कशन में हमेशा अपने कस्टमर को शामिल करें। वो हमेशा एक्टिव मोड में होना चाहिए। साथ ही जब आपका कस्टमर बोल रहा हो तो उसे ऐसा फील न कराएं कि आप उसे सुन नहीं रहे हैं या आप ऐसा रिएक्शन दे रहे हैं कि जैसे ही वो बोलना बंद करेगा तो आप बोलना शुरू कर देंगे, जैसा आजकल बहुत से लोग करते हैं। आपकी सुनने से ज्यादा बोलने के लिए उतावले रहते हैं। आपको ये मिस्टेक नहीं करनी है। अपने कस्टमर से अच्छे क्वेश्चन पूछें, बिना किसी डिसरप्शन के उसे सुनें। अगर वो कोई क्वेश्चन करता है तो उसके आंसर को देने से पहले एक छोटा सा पॉज लें। अपने वर्ड्स को रिपीट कर ये शो करें कि आप कस्टमर की कंडीशन को पूरी तरह से समझते हैं, उसके लॉस एंड बेनिफिट के बारे में सोचते हैं। किसी भी प्रेजेंटेशन को देने का सबसे इफेक्टिव तरीका है कि हर इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को सवाल के रूप में कहें। फॉर एग्जाम्पल, आप किसी से कहते हैं कि इसकी कॉस्ट दो सौ पचानवे डॉलर पर हेड है। ये कहने के बजाय आप इसे एक क्वेश्चन फॉर्मेट में कह सकते हैं। क्या आपको पता है कि इस चीज को बनाने में आमतौर पर पर हेड क्या कॉस्ट आती है? जब आप क्वेश्चन फॉर्म में अपने कस्टमर से कुछ भी पूछते हैं तो आपका कस्टमर आपके जवाब को गौर से सुनेगा। तो आइए ऑग मैडिनो के इस कोट के साथ अपने आखिरी चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। वो कहते हैं कि चाहे आपका काम जो भी हो, सक्सेस का इकलौता साधन यह है कि एक्सपेक्टेड सर्विसेज से ज्यादा और बेटर तरीके से सर्व करना। तो इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर पर।
कंक्लूजन, सक्सेस को प्रिडिक्ट किया जा सकता है। राइटर ट्रेसी कहते हैं कि सक्सेस को प्रिडिक्ट किया जा सकता है। वो बताते हैं कि उनकी लाइफ में टर्निंग पॉइंट तब आया जब उन्हें law of cause and effect के बारे में पता चला। इस लॉ के अकॉर्डिंग हाई इनकम जैसे हर रिजल्ट का एक फिक्स रीजन या कई रीजंस होते हैं। अगर आप वही करते हैं जो दूसरे सक्सेसफुल लोग करते हैं तो आपको इवेंचुअली वही रिजल्ट्स मिलेंगे जो उन्हें मिलते हैं। अपने इस आखिरी चैप्टर में हम सेल्स में सक्सेस पाने के दस तरीकों के बारे में जानेंगे। पहला तरीका है वो करें जिसे करना आपको अच्छा लगता है, यानी जिस चीज से आप प्यार करते हैं उसे करें, क्योंकि आपको अपने काम से प्यार करना सीखना चाहिए। फिर अपनी फील्ड में एक्सेलेंट बनने के लिए फुल डेडिकेशन के साथ जुट जाएं। हर इंसान में किसी ना किसी चीज में अच्छा बनने की काबिलियत होती है, यानी नेचर ने हर इंसान में एक एक्सेलेंस जीन डाल रखा है। दूसरा तरीका है डिसाइड करें कि एग्जैक्टली आप क्या चाहते हैं। इसके साथ ही अपने गोल्स को लिख कर रखें। केवल तीन परसेंट एडल्ट्स के पास ही रिटन गोल्स होते हैं और यही लोग हर फील्ड में सक्सेस होते हैं और सबसे ज्यादा पेमेंट पाने वाले लोग भी यही होते हैं। इसीलिए सबसे पहले डिसाइड करें कि एग्जैक्टली आप क्या चाहते हैं, इसलिए अपने सभी गोल्स को नोट कर लें। तीसरा तरीका है अपने गोल्स को डिटर्मिनेशन के साथ अचीव करने में जुट जाएं। जब भी आप किसी चीज को करें तो पूरा फोकस्ड होकर करें और साथ ही खुद से ये प्रॉमिस करें कि अपने गोल्स को अचीव करने में कोई भी चीज आपको रोक नहीं पाएगी या डिस्करेज नहीं कर पाएगी। ग्रीक फिलोसोफर एपिक्टेटस ने कहा था कि सर्कमस्टेंसेस इंसान को बनाती नहीं, वे तो बस उसे खुद के सामने एक्सपोज करती है। फिर अगला तरीका है, यानी चौथे नंबर का तरीका, लाइफ लॉन्ग सीखने के लिए रेडी रहें, यानी कभी भी खुद को मास्टर ना समझें। आप जितना सीखते हैं उतना कम है, ऐसा सोचें, इसलिए हमेशा सीखने के लिए रेडी रहें। पांचवा इंपॉर्टेंट तरीका है अपने टाइम को अच्छे से यूज करें। आपके पास सेल करने के लिए अपना टाइम ही तो है, इसलिए ये आपकी प्राइम एसेट है। आप अपने टाइम को किस तरह से यूज करते हैं उसी से आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग डिसाइड होता है। इसलिए खुद से अपने टाइम को अच्छे से यूज करने की प्रॉमिस करें। छठा तरीका है लीडर्स को फॉलो करें। आप हमेशा सक्सेसफुल लोगों से सीखें, वही करें जो वे करते हैं। Follow the leaders not the followers, यानी फॉलोअर्स को नहीं लीडर्स को फॉलो करें। अपने आसपास देखें वे कौन से लोग हैं जिनकी आप सबसे ज्यादा तारीफ करते हैं, वे कौन हैं जो वो रिजल्ट पा रहे हैं जिन्हें आप आगे के महीनों और सालों में पाना चाहते हैं। अपनी फील्ड के सबसे अच्छे लोगों का पता लगाएं और उन्हें अपना रोल मॉडल बनाएं। उनके जैसा बनने के लिए डिसाइड करें। जितना ज्यादा पॉसिबल हो सके उनके साथ टाइम स्पेंड करें। सातवां तरीका है कैरेक्टर को सही करें। कैरेक्टर ही सब कुछ है इस सोसाइटी में, ये आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। आप अपने कैरेक्टर को बिलीवेबल बनाएं, क्योंकि आप तभी सक्सेसफुल बन पाएंगे जब लोग आप पर ट्रस्ट करेंगे। जैसा कि स्टीफन कैवी कहते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि आप पर बिलीव किया जाए तो ट्रस्टेड बने। इसके साथ खुद के प्रति भी ऑनेस्ट बने। जैसा कि शेक्सपियर ने कहा था कि खुद के लिए सच्चे रहें और फिर जैसे दिन के बाद रात आती है उसी तरह आप भी किसी दूसरे इंसान की नजर में झूठे नहीं हो सकते। आठवां तरीका है अपनी इनेट क्रिएटिविटी को लोगों के सामने लाएं। खुद को कभी भी छोटा ना समझें। आप स्मार्ट हैं, आप जीनियस हैं, ऐसा मानकर चलें। इस बात को समझने के लिए आपके पास वेल्थ ऑफ क्रिएटिविटी है जिसका आपने कभी इस्तेमाल ही नहीं किया है। इसलिए आप अपनी क्रिएटिविटी को पहचानें, उसे दुनिया के सामने लाएं और खुद से जोर जोर से बार बार I am genius, I am genius, I am genius कहें और इसे दिन में कई बार रिपीट करें। डेनिस वेटली कहते हैं कि आप में इतनी ज्यादा पोटेंशियल है कि आप उसे सौ जन्मों में भी खत्म नहीं कर सकते। इसलिए आपकी जिंदगी में आपका एक मेजर गोल होना चाहिए। अपनी स्पेशल एबिलिटीज को पहचानें और फिर उन्हें उस लेवल तक डेवलप करें। नौवां तरीका है गोल्डन रूल की प्रैक्टिस करें। ये गोल्डन रूल है कि दूसरों के साथ वैसा ही व्यवहार करें जैसा आप चाहते हैं कि वो लोग आपके साथ करें। खुद को एक कस्टमर की तरह इमेजिन करें तो आप खुद चाहेंगे कि आपको जो भी सेल्समैन कुछ सेल करने को आए वो ऑनेस्ट और ट्रू मैन हो। इसलिए आप भी अपने कस्टमर के साथ ऑनेस्ट रहें। आखिरी यानी दसवां तरीका, pay the price of success, यानी कामयाबी की कीमत चुकाएं। The millionaire next door book की बैकग्राउंड रिसर्च में डॉक्टर स्टेनले और डैंको ने thousands of self made millionaire से बात की और उनसे पूछा कि वो अपनी सक्सेस का क्रेडिट किस चीज को देते हैं, जिसमें से पचासी परसेंट ने एक्सेप्ट किया वो दूसरों से ज्यादा इंटेलिजेंट नहीं थे, वे एक एवरेज इंसान थे, बट उन्होंने किसी दूसरे से ज्यादा हार्डवर्क किया और लॉन्ग टाइम तक किया। सेल्स में सक्सेस की यह है कि आप थोड़ा जल्दी शुरू कर दें, थोड़ा ज्यादा कड़ी मेहनत से काम करें और थोड़ी देर तक रुके रहें। तो आइए यहीं पर इस बुक समरी को समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे किसी और बुक समरी के साथ। इसी के साथ अपने दोस्त चेतन को दीजिए इजाजत। Stay healthy, keep smiling. नमस्कार।